हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? Myself Amit Mahajan and I welcome you all on this incredible platform of PhysicsWallah. तो चलिए बेटा आज स्टार्ट करते हैं हम इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री का एक बहुत ही important chapter that is coordination compounds. जैसा कि आप सबको पता है कि ये चैप्टर जो है बड़ा है और एज वेल एज इंपॉर्टेंट भी है, तो इसको हम टू पार्ट्स में कंसिडर कर रहे हैं। आज हम स्टार्ट कर रहे हैं coordination compounds का पार्ट नंबर वन। मेक श्योर करिएगा क्लास के थ्रू आप नोट्स बनाते रहिएगा। चैप्टर बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। पिछले कुछ सालों में अगर कुछ टफ क्वेश्चन आया है इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में तो वो इसी चैप्टर से आया है। एक और बात, एनटीए ने अपने होराइजन्स एक्सपैंड कर रखे हैं when it comes to out of NCERT, मतलब कि अगर आप वो एनसीईआरटी से बाहर जाता है तो इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में ये वो चैप्टर है जिसके बाहर एनटीए पास्ट में भी गया है और आगे फ्यूचर में भी जा सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले क्या है, डबल सॉल्ट। सर ये डबल सॉल्ट होता क्या है? नाम से ही पता चल रहा है बेटा, जो दो या दो से ज्यादा सॉल्ट के मिक्सचर से बना होगा। एक सॉल्ट दूसरा सॉल्ट, उनको मिक्स किया, क्या बन गया? डबल सॉल्ट बन गया। ठीक है, एक बात। दूसरी बात, जब इनको वाटर में डालेंगे ये अपने सारे आयंस में डिसोशिएट हो जाएगा। जो जो इसके अंदर आयंस हैं वो सारे पानी के अंदर क्या हो जाएंगे, अलग अलग हो जाएंगे। जैसे आप हो जाते हो ना शर्म से पानी पानी, बस वैसा ही है कुछ। ठीक है, तो जैसे एग्जांपल आपके सामने ये लिखा हुआ है, पोटैश एलम, फिटकरी भी बोल सकते हैं आप। सो K two S O four dot A L two S O four का whole thrice dot twenty four H two O. जैसे ही आप बेटा इसे पानी में डालेंगे, जो जो इसके अंदर आयंस हैं ये इसमें डिसोशिएट हो जाएगा। कौन से आयन नजर आ रहे हैं सर? एक तो पोटेशियम आयन नजर आ रहा है, तो ये पोटेशियम आयन में टूट जाएगा, और सल्फेट आयन, ये रहा सल्फेट आयन, ये रहा sulphate ion. Total sulphate ion कितने हो गए? फोर। और यहां पर एल्यूमिनियम आयन कितने नजर आ रहे हैं सर आपको? टू। तो इस पानी के अंदर, किस पानी के अंदर? जहां पर आपने फिटकरी को डाला है, ठीक है, पोटेशियम आयन भी प्रेजेंट होगा, सल्फेट आयन भी प्रेजेंट होगा और एल्यूमिनियम आयन भी प्रेजेंट होगा। यानी कि अपने सारे आयंस में क्या हो गया, ये डिसोशिएट। सर ये पानी कहां चला गया? ये वाला पानी ये नहीं डिसोशिएट होगा H पॉजिटिव में या OH नेगेटिव आयन में। अरे भाई ये कोवलेंट कंपाउंड है, कोवलेंट कंपाउंड थोड़ा डिसोशिएट होते हैं। कौन डिसोशिएट होता है? आयनिक कंपाउंड। तो ऑब्वियसली ठीक है, ये पोटेशियम आयन, सल्फेट आयन और एल्यूमिनियम आयन में कन्वर्ट हो जाएगा। चलिए बहुत बढ़िया, आगे चलते हैं सर। नेक्स्ट है कोऑर्डिनेशन कॉम्प्लेक्स। सर ये कोऑर्डिनेशन कॉम्प्लेक्स क्या होते हैं? ये भी जो होते हैं इनमें एक कॉम्प्लेक्स आयन होता है, ठीक, एक बात। दूसरी बात, दूसरी बात, जब इनको आप पानी में डालते हैं तो ये अपने सारे आयंस में डिसोशिएट नहीं होता है, सारे आयंस में डिसोशिएट नहीं होता है। जैसे फॉर एग्जांपल देखिए जरा कि for F E C N six, अगर आप इसे पानी के अंदर डाल रहे हो, अगर आप इसे पानी के अंदर डाल रहे हो तो ये जो है ये पोटेशियम आयन तो पानी में अलग हो जाएगा, ठीक, बाकी जो है ये, आई एम सॉरी, हाँ, पोटेशियम आयन तो पानी में जाने पर अलग हो जाएगा, ठीक, बाकी ये जो पूरा ब्रैकेट के अंदर लिखा हुआ है बेटा, that is F E C N six four negative, ये एज इट इज ही रहेगा, यानी कि ये फेरस आयन में टूटेगा नहीं, साइनाइड आयन में टूटेगा नहीं, ठीक है। तो ऐसी चीज जो पानी में डालने पर कंप्लीटली अपने आयंस में डिसोशिएट हो जाती है, डबल सॉल्ट। ऐसा कॉम्प्लेक्स जो पानी में डालने पर अपने सारे आयंस में टूटता नहीं है, उसे क्या बोलते हैं आप? Coordination compound या कॉम्प्लेक्स कंपाउंड। ये लिखा हुआ है potassium ion and ferrocyanide ion. कुछ बच्चों के दिमाग में कुछ छोटी छोटी चीजें को क्वेश्चन आ रहे होंगे, सर इस पे फोर नेगेटिव चार्ज कैसे आ गया? किसी भी कंपाउंड में जितना चार्ज कैटायन पे होता है टोटल, उतना ही एनायन पे होता है। क्या यहां पर पोटेशियम है? यस। कितने पोटेशियम है? फोर। एक पोटेशियम पे चार्ज कितना होता है? प्लस वन। एक पोटेशियम पे कितना होता है? प्लस वन। चार है, कितना होगा? Plus four. कैटायन पे प्लस फोर, तो एनायन पे कितना होगा? माइनस फोर। एक इस पे प्लस फोर तो इस पे कितना होगा? माइनस फोर। वही किया हमने, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट थोड़ा सा और coordination compound को समझने की कोशिश करते हैं। मेरे ख्याल से मैं पिछले ऐसे थोड़े बड़े से पेज पे, ओ I am sorry, sorry for the inconvenience caused बेटा। चलिए आगे बढ़ते हैं। जैसे थोड़ा सा मैं कुछ चीजों को एक्सप्लेन करना चाहता हूं थोड़ा बेटर वे में, तो मैंने सोचा एक पूरे पेज पे लिख देता हूं, कहीं आपको छोटे पे चीज नजर आए या ना आए। इस पूरे को क्या बोलेंगे बेटा आप? Coordination compound, ठीक है सर। ये देखिए, ये जो हमने ये, ये स्फीयर इसके अंदर रखा है, ये ब्रैकेट है ना, ये स्क्वायर ब्रैकेट जो है इसके अंदर जो रखा है, इसको बोलते हैं हम लोग दैट इज कोऑर्डिनेशन स्फीयर। क्या बोलते हैं? कोऑर्डिनेशन स्फीयर, ठीक है सर।
जो कोऑर्डिनेशन स्फीयर के बाहर प्रेजेंट होता है, यानी कि क्या सर आप इसके बारे में बात कर रहे हैं? यस, ये कहलाता है स्पेक्टेटर आयन। क्या कहलाता है? Spectator ion. जैसे आप क्रिकेट मैच देखने जाते हैं या कोई भी आप मैच देखने जाते हैं तो आप स्पेक्टेटर की तरह काम करते हैं, ठीक है, बस ये वो है स्पेक्टेटर आयन, ठीक। जो ब्रैकेट के अंदर लिखा है उसे क्या बोलेंगे? कोऑर्डिनेशन स्फीयर, ठीक। कोऑर्डिनेशन स्फीयर के अंदर दो चीजें होती हैं, एक तो सेंट्रल मेटल एटम या आयन। सर एटम या आयन क्यों बोल रहे हो बेटा? अगर ये जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट में होगा तो एटम बोल दूंगा, अगर किसी पॉजिटिव या नेगेटिव ऑक्सीडेशन स्टेट में होगा, जनरली पॉजिटिव ही होता है, ठीक है, तो क्या मैं बोल दूंगा? आयन बोल दूंगा, ठीक। और ये जो बा-, बाकी लिखे हुए हैं सर, ये वाला, ये जो हिस्सा है this one, ये जो पूरा का पूरा लिखा हुआ है, ये कहलाएगा बेटा लाइगेंड्स। मेरे ख्याल से जितनी भी चीजें लिखी हुई थी हर एक का मतलब तो एटलीस्ट हमने पढ़ लिया। ये क्या है स्पेक्टेटर आयन, ये क्या है सेंट्रल मेटल एटम या आयन, और ये क्या है लाइगेंड्स, ठीक है। अब होगा क्या वो भी ध्यान से सुनिए समझिए। कोऑर्डिनेट बॉन्ड तो प्रेजेंट होगी, टॉपिक का नाम ही है, चैप्टर का नाम ही है coordination compound, तो कोऑर्डिनेट बॉन्ड तो प्रेजेंट होगी। कोऑर्डिनेट बॉन्ड होती क्या है? जब दोनों के दोनों इलेक्ट्रॉन एक एटम देता है बट शेयर दोनों करते हैं, शेयर दोनों करते हैं, ठीक है, उसे क्या बोलते हैं आप? कोऑर्डिनेट बॉन्ड। कोऑर्डिनेट बॉन्ड ऐसे बनती है, डोनर टू एक्सेप्टर, एक जाना दोनों के दोनों इलेक्ट्रॉन देता है बट शेयर दोनों करते हैं। जो दो लोन पेयर देता है, जो लोन पेयर देता है वो कहलाता है डोनर, और जो लोन पेयर लेता है यानी कि शेयर करता है उसके साथ, वो क्या कहलाता है? एक्सेप्टर। सेंट्रल मेटल एटम और लाइगेंड के बीच में कोऑर्डिनेट बॉन्ड होती है, ठीक है सर। बट कोऑर्डिनेट बॉन्ड में एक इलेक्ट्रॉन दे रहा होगा, दो इलेक्ट्रॉन, ठीक है, एक एटम दो इलेक्ट्रॉन दे रहा होगा, दूसरा एटम वही दो इलेक्ट्रॉन अपने साथ एक्सेप्ट कर रहा होगा, शेयर कर रहा होगा। लाइगेंड जो है वो ये है, डोनर की तरह काम करता है, और ये जो सेंट्रल मेटल एटम है या आयन है वो एक्सेप्टर की तरह काम करता है। और दोनों के बीच में कौन सी बॉन्ड बनती है सर? दोनों के बीच में बॉन्ड बनती है, that is coordinate bond, जिसमें दोनों के दोनों इलेक्ट्रॉन किसने दिए? लाइगेंड ने। एक्सेप्ट किसने किए? सेंट्रल मेटल एटम में। इस बॉन्ड को क्या बोलेंगे हम लोग? That is coordinate Bond. I think that is quite clear. Ligand क्या है, सेंट्रल मेटल एटम क्या है, स्पेक्टेटर आयन क्या है, और दोनों के बीच में कोऑर्डिनेट बॉन्ड होती है, कौन डोनर की तरह काम करता है, कौन एक्सेप्टर की तरह काम करता है। वही हमने नेक्स्ट पेज पे दोबारा वही हमने नेक्स्ट पेज पे दोबारा भी लिखा हुआ है, किसे लाइगेंड बोलेंगे, ठीक है, ये कोऑर्डिनेशन स्फीयर हो गया, ये सेंट्रल मेटल एटम हो गया, और एक और टर्म लिखी हुई है कोऑर्डिनेशन नंबर। सर ये कोऑर्डिनेशन नंबर क्या होता है? लाइगेंड और सेंट्रल मेटल एटम के बीच में कोऑर्डिनेट बॉन्ड होगी, यस सर। लाइगेंड और सेंट्रल मेटल एटम के बीच में कितनी कोऑर्डिनेट बॉन्ड्स होंगी, ठीक है, वही क्या कहलाएगा, कोऑर्डिनेशन नंबर। अगर चार कोऑर्डिनेट बॉन्ड्स बनी हुई है, लाइगेंड ने सेंट्रल मेटल एटम के साथ चार कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना रखे हैं, तो कोऑर्डिनेशन नंबर कितना होगा, फोर। अगर लाइगेंड ने सेंट्रल मेटल एटम के साथ सिक्स कोऑर्डिनेट बॉन्ड्स बना रखे हैं, तो कोऑर्डिनेशन नंबर कितना होगा, सिक्स। तो कोऑर्डिनेशन नंबर की डेफिनेशन क्या होगी, number of bonds between ligands and central metal atom या आयन, ठीक है। तो ये सारी चीजें एक्सप्लेन कर दी हुई हैं। नेक्स्ट, जो कॉम्प्लेक्स है, जो कोऑर्डिनेशन स्फीयर है, वो दो तरह का हो सकता है, एक तो होमोलेप्टिक, एक हेट्रोलेप्टिक। सर होमोलेप्टिक हेट्रोलेप्टिक क्या होते हैं? होमोलेप्टिक वो होगा जब एक ही टाइप के सारे लाइगेंड प्रेजेंट होंगे, जितने भी लाइगेंड है वो सारे एक ही टाइप के हैं। सर एग्जांपल ये लिखा हुआ है, नजर आ रहा है, बहुत अच्छी बात है, नहीं तो मैं इधर लिख देता हूं दोबारा इसी एग्जांपल को। क्या बेटा ये सेंट्रल मेटल एटम है? यस। क्या ये लाइगेंड है? यस। दोनों के बीच में बॉन्ड बनी हुई है, कोऑर्डिनेट बॉन्ड, यस सर, ठीक है। लाइगेंड्स कितने हैं? लाइगेंड्स कौन है? अमोनिया, और कितने हैं? सिक्स। एक ही टाइप के लाइगेंड है ना सारे के सारे, छह हैं मान लिया, ठीक है, बट है तो सारे के सारे क्या? अमोनिया, उसे क्या बोलेंगे? होमोलेप्टिक, ठीक है। Complexes in which all the ligands are identical. और हेट्रोलेप्टिक क्या होंगे? जो इसमें अलग अलग टाइप के लाइगेंड होंगे, सारे लाइगेंड एक ही टाइप के। होमोलेप्टिक लाइगेंड्स अलग अलग टाइप के, तो उसे क्या बोलेंगे आप? हेट्रोलेप्टिक। ये एग्जाम्पल दिया हुआ है, नजर आ रहा है, बहुत अच्छी बात है, नहीं तो मैं बता देता हूं। देखिए लाइगेंड कौन कौन है, एक तो ई एन, ई एन क्या होता है? इथाइलिन डाइअमीन, और एक ये C L negative, that is chlorido कह सकते हो आप, ठीक है। तो अलग अलग टाइप के लाइगेंड है, इन्हें क्या बोलेंगे आप? हेट्रोलेप्टिक। आगे बढ़ते हैं, कॉम्प्लेक्स आयन किसे बोलते हैं? मैं बात कर चुका हूं, बात नहीं करेंगे उसके बारे में। सेंट्रल मेटल एटम किसे बोलते हैं? बता चुके हैं बेटा। कोऑर्डिनेशन नंबर किसे बोलते हैं? जस्ट अभी बताया दो मिनट पहले। तो ये तीनों डेफिनेशन हमने एक्सप्लेन कर दी है, जानबूझ के लिखी भी हुई है, आपको कोई प्रॉब्लम हो आप नोट्स को रेफर कर सकते हैं।
आगे बढ़ते हैं बेटा, ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होगी? ठीक है, जो भी चार्ज प्रेजेंट होगा सेंट्रल मेटल एटम या आयन पे कॉम्प्लेक्स के अंदर, उसे क्या बोलेंगे आप? Oxidation state. सर एक, एक आध एग्जांपल करके दिखाइए please. Let's go ahead with an example. CO NH3 6 Cl3। यहां पर मुझे कोबाल्ट का ऑक्सीडेशन स्टेट जो है वो क्या करना है, कैलकुलेट करना है। जिसका कैलकुलेट करना है उसको x लिख लीजिए। कितने कोबाल्ट हैं, एक ही है तो वन एक्स आएगा, अगर ये टू होते तो टू एक्स लिख लेता, थ्री होते तो थ्री एक्स लिख लेता। ठीक, क्या हम सबको इतना पता है कि अमोनिया जो है वो लाइगेंड है और जो कोऑर्डिनेशन स्फीयर के बाहर होता है वो क्या होता है, स्पेक्टेटर आयन। ठीक, अच्छा क्या ये भी पता है हम सबको कि एन एच थ्री न्यूट्रल होता है? हाँ सर, जितनी मर्जी केमिस्ट्री वीक हो इतनी वीक नहीं हो सकती कि कोई ये कहने लगे कि अमोनिया के ऊपर प्लस वन चार्ज होता है या माइनस टू चार्ज होता है, ऐसा नहीं होता। ठीक है जी, चलिए तो यहां पर सिक्स इंटू जीरो जितना इसका चार्ज है, प्लस सी एल का क्या लिखूंगा, थ्री है, C L into minus one, पता ना एक सी एल पे कितना होता है, माइनस वन। टोटल चार्ज किसी भी न्यूट्रल कॉम्प्लेक्स पे, इसका चार्ज प्लस इसका चार्ज प्लस इसका चार्ज, इसका ऑक्सीडेशन नंबर प्लस इसका ऑक्सीडेशन नंबर प्लस उसका ऑक्सीडेशन नंबर, सबका मिला के टोटल आता है जीरो। तो x कितना आ जाएगा, माइनस थ्री, ये तो जीरो हो गया, इज इक्वल टू जीरो, इसका मतलब x कितना आ गया, प्लस थ्री। सर एक आध एग्जाम्पल और बताइए। बिल्कुल, C R N H three four C L two B R, मुझे ऑक्सीडेशन नंबर कैलकुलेट करना है क्रोमियम का, क्या रख लूंगा, x। अमोनिया क्या है, neutral, that is four into zero, C L two, दो सी एल है तो टू इंटू एक सी एल पे कितना होता है, that is minus one, plus one into एक बी आर पे कितना होता है, minus one is equal to zero, x minus three is equal to zero, x कितना आ जाएगा, प्लस थ्री। मेरे ख्याल से ये भी बेटा आपको समझ आ गया। एक और लास्ट एग्जांपल ले लेते हैं ऑक्सीडेशन नंबर कैलकुलेट करने का, फिर आगे मूव करते हैं। I have taken my speed to the bare minimum. The reason being is chapter is extremely important. आप <laughs> इस चैप्टर में ऐसे ऐसे टॉपिक हम लोग आज भी डिस्कस करेंगे, नेक्स्ट पार्ट में भी डिस्कस करेंगे, जिनमें एनसीईआरटी का नामो निशान भी नहीं है। सर क्यों डिस्कस करोगे, क्यों जा रहे हो एनसीईआरटी से बाहर? क्यों? क्योंकि वो प्रीवियस ईयर्स में आ चुके हैं वो टॉपिक और बड़ी रिसेंटली आए हैं, पिछले दो तीन चार पांच सालों में ही आए हैं। ठीक है, तो ऑब्वियसली डिस्कस तो करना पड़ेगा यार, नहीं तो आपको ही प्रॉब्लम आएगी और हम नहीं चाहते कि हमारे बच्चों को किसी भी कारण कोई भी प्रॉब्लम आए। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं, एक और एग्जाम्पल कर लेते हैं। K four F E C N six, Fe का हम लोगों को ऑक्सीडेशन स्टेट कैलकुलेट करना है। बेटा इसे क्या रख लूंगा, X। पता है पोटेशियम फर्स्ट ग्रुप का होता है, यस सर। इसके ऊपर कितना चार्ज होता है, प्लस वन होता है सर, तो फोर इंटू वन, यहां पर साइनाइड कितने, सिक्स, सबको पता होगा सीएन के ऊपर माइनस वन होता है, तो six into minus one, total charge this plus this plus this is equal to zero. क्या x minus six plus four is equal to zero, x कितना आ जाएगा, प्लस टू। तो आपको यहां पर आयरन का ऑक्सीडेशन स्टेट भी पता चल गया, दैट इज कितना है, plus two. Oxidation state calculate करना आ गया है। आगे बढ़ते हैं, लाइगेंड्स क्या होते हैं, डेफिनेशन बता चुका हूं, फिर एक बार बता देता हूं। क्या लाइगेंड्स क्या थे, ठीक है, ये वो होते हैं जो सेंट्रल मेटल एटम के साथ कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाते हैं। ठीक, कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाने में ये किस तरह काम करते हैं सर, ये डोनर की तरह काम करते हैं। तो देखिए क्या लिखा हुआ है, चाहे ये एनायन हो सकते हैं, कैटायन हो सकते हैं या न्यूट्रल मॉलिक्यूल। कैटायन, एनायन का मतलब इन पे नेगेटिव चार्ज हो सकता है, कैटायन इन पे पॉजिटिव चार्ज हो सकता है, न्यूट्रल इनके ऊपर कोई भी चार्ज नहीं हो सकता। ठीक है, which combine with central metal ion to form a complex ion, ठीक है, आर इज नोन एज लाइगेंड। ठीक है, और सर एग्जांपल दो ना, लाइगेंड किसी न्यूट्रल लाइगेंड का एग्जांपल दो, किसी पॉजिटिवली चार्ज लाइगेंड का एग्जांपल दो, किसी नेगेटिवली चार्ज लाइगेंड का एग्जांपल दो। बिल्कुल जी, देखिए जरा, negatively charge ligand, charged ligand, sir example please. Yes, that is Cl negative, SO4 2 negative, SCN negative. Next neutral ligand जिनके ऊपर कोई भी चार्ज नहीं होता, like H2O, like NH3, ठीक, इनके ऊपर कोई भी चार्ज नहीं होता। ठीक है sir, positively charged ligand, sir एक बात हमारे दिमाग में नहीं चढ़ पा रही, वो क्या कि लाइगेंड का काम होता है इलेक्ट्रॉन डोनेट करना, एग्रीड। इलेक्ट्रॉन वो डोनेट करता है जिसके पास इलेक्ट्रॉन एक्सेस में होते हैं, एग्रीड। ठीक है, क्यों है ही पॉजिटिवली चार्ज, पॉजिटिव चार्ज किसी के ऊपर आ जाता है तो उसके पास इलेक्ट्रॉन की कमी हो जाती है, तो ये कैसे लाइगेंड की तरह काम कर सकता है? बिल्कुल कर सकता है। कैसे, ध्यान से देखिए, NH2, NH3 positive, क्या नाइट्रोजन के पास पांच वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं? यस सर। यहां पर, यहां पर इस नाइट्रोजन के बारे में बात कर रहा हूं जिसको मैंने अभी रब किया, दोबारा बना देता हूं। NH2 था ना, एक H इधर एक H इधर, ये तीन इलेक्ट्रॉन, पांच वैलेंस इलेक्ट्रॉन थे, तीन ने तो बॉन्ड बना ली, क्या अभी भी लोन पेयर बचा हुआ है? यस सर। तो ये लोन पेयर इस वाले नाइट्रोजन पे, लेफ्ट हैंड साइड वाले नाइट्रोजन पे जो लोन पेयर है वो डोनेट किया जा रहा है किसको? सेंट्रल मेटल एटम को। और ये कैसे काम करेगा? लाइगेंड की तरह। पॉजिटिव चार्ज किसी और एटम पे है, लोन पेयर कोई और एटम डोनेट कर रहा है, तो पॉजिटिवली चार्ज लाइगेंड हो सकते हैं, ठीक है, बस कंडीशन वही है, क्या पॉजिटिव चार्ज किसी और एटम पे होगा और लोन पेयर कोई और एटम डोनेट कर रहा होगा, ठीक। इन पे तो नेगेटिव चार्ज नजर ही आ रहा है, यही डोनेट होगा, और इनमें भी आपको नजर आ रहा है, ये देखिए लोन पेयर डोनेट करने के लिए, तो नेगेटिवली चार्ज भी हो सकते हैं, न्यूट्रल भी हो सकते हैं और पॉजिटिवली चार्ज भी हो सकते हैं। और सुनिए, जो नेगेटिवली चार्ज लाइगेंड्स हैं, जिन जो ओ पे एंड होते हैं, किस पे एंड होते हैं? ओ पे एंड होते हैं, ठीक है। नहीं, ये कुछ और लिखा, सॉरी फॉर द इनकन्वीनियंस। ये क्या लिखा हुआ है? जैसे क्लोराइड है, मैंने आगे बतानी भी है लाइन, बट कोई टेंशन वाली बात नहीं। मान लीजिए क्लोराइड है, Cl नेगेटिव, जब ये लाइगेंड की तरह काम करेगा तो इसका नाम हो जाएगा क्लोराइडो। जैसे ब्रोमाइड है, जब ये लाइगेंड की तरह काम करेगा इसका नाम हो जाएगा ब्रोमाइडो। यही लिखा हुआ है, O suffix is provided at the name of anionic ligand. Sir और एग्जांपल दीजिए, जैसे ये कर लेते हैं, साइनाइड है तो इसका जब ये लाइगेंड की तरह काम करेगा इसका नाम क्या हो जाएगा? साइनाइडो, ठीक है। वैसे इनके दो तरह के नाम होंगे, क्लोराइड है या तो क्लोराइडो या क्लोरो। ब्रोमाइड है जब लाइगेंड की तरह काम करेगा, जब लाइगेंड की तरह काम करेगा, स्पेक्टेटर आयन नहीं, जब लाइगेंड की तरह काम करेगा या तो ब्रोमाइडो या ब्रोमो। साइनाइड है जब लाइगेंड की तरह काम करेगा या तो साइनाइडो या साइनो, ठीक है। तो पहला पॉइंट क्लियर है। नेक्स्ट क्या लिखा हुआ है? I U M suffix is provided at the name of cationic ligand. ये भी समझाते हैं, दोनों चीजें दोबारा भी बतानी है, अभी बतानी है, जस्ट दो मिनट बाद ही बतानी है, बट पहले भी बता देते हैं, वहां पर लिखा होगा तो थोड़ा कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा। कई लाइगेंड ऐसे हैं जो कि आइड के नाम से एंड होते हैं, क्लोराइड, ठीक है, तो आइड का ई हटा दो और वहां पर ओ लगा दो, क्लोराइडो बन जाएगा, ब्रोमाइड ब्रोमाइडो बन जाएगा, ठीक। जो पॉजिटिवली चार्ज लाइगेंड है उनके नाम के एंड में क्या आ जाएगा? आई यू एम. जैसे ये देखिए पॉजिटिवली चार्ज लाइगेंड लिखा हुआ है ना उधर, N H two N H three, इसका नाम पता क्या हो जाएगा? हाइड्रा जीनियम, हाइड्राजीन से बना है। सर एक और एग्जांपल दीजिए, एन ओ, ये होता है नाइट्रोसिल, बट अगर ये कैटायनिक होता, ऐसा होता, तो इसका नाम हो जाएगा नाइट्रोसोनियम, नाइट्रोसोनियम, ठीक है। तो ये लिखे भी हुए नाम आगे, टेंशन वाली बात नहीं है। ये देखिए सबसे पहले बताता हूं, लाइगेंड नाम लिखे भी हुए हैं, ठीक है। डेंटिसिटी, सर डेंटिसिटी का मतलब क्या है इतना पता है, लाइगेंड लोन पेयर देता है, सेंट्रल मेटल एटम जो है वो लोन पेयर लेता है, क्या बनाते हैं? Coordinate bond. एग्रीड। डेंटिसिटी क्या है? लाइगेंड कितने लोन पेयर देता है, एक लाइगेंड कितने लोन पेयर देता है सेंट्रल मेटल एटम को, ताकि क्या बन सके? Coordinate bond. Number of lone pairs donated to CMA, central metal atom, CMA का मतलब सेंट्रल मेटल एटम या आयन भी हो सकता है, ठीक है, central metal atom to form coordinate bond. अगर लाइगेंड एक लोन पेयर डोनेट करता है तो उसे बोलेंगे मोनोडेंटेट लाइगेंड। अगर लाइगेंड दो लोन पेयर डोनेट करता है, एक लाइगेंड दो लोन पेयर डोनेट करता है तो उसे बोलेंगे बाइडेंटेट लाइगेंड। अगर लाइगेंड तीन लोन पेयर डोनेट करता है ट्राइडेंटेट लाइगेंड, चार डोनेट करता है टेट्राडेंटेट लाइगेंड, पांच डोनेट करता है pentadentate ligand, and so on, ऐसा ही चलता रहेगा, ठीक है। एग्जांपल्स देखते हैं तब ज्यादा क्लैरिटी आएगी। जैसे ये देखिए, classification of ligands on the basis of denticity. सबसे पहले क्या लिखा हुआ है? मोनोडेंटेट लाइगेंड। सर क्या होंगे मोनोडेंटेट लाइगेंड? जो सिर्फ और सिर्फ एक लोन पेयर डोनेट करेंगे, which has only one donor site. इसको थोड़ा अच्छे तरीके से लिख देते हैं, डोनर साइट भी लिख सकते हो या ऐसे भी लिख सकते हो, थोड़ा आसान रहेगा आपके लिए याद करना। Which can donate only one lone pair, ठीक है, जो सिर्फ और सिर्फ एक लोन पेयर डोनेट करेगा सेंट्रल मेटल एटम को, उसे क्या बोलेंगे आप? मोनोडेंटेट। एग्जांपल्स आपके सामने दिए हुए हैं बेटा। इन लाइगेंड्स में से जो जो इंपॉर्टेंट है मैं उन पे स्टार लगा देता हूं बेटा, वो तो जरूर करके जाना, ठीक है। बाकी आपका मन करे आप करिए या ना करिए, ठीक है। जैसे अमोनिया, इसे अमीन बोलते हैं जब ये लाइगेंड की तरह काम करता है। वाटर एक्वा बोलते हैं, एनओ नाइट्रोसिल बोलते हैं, सीओ कार्बोनिल बोलते हैं। करने को आप सारे कर जाओ, मैं आपको मना नहीं कर रहा हूं, बट जो इंपॉर्टेंट है जो पक्का करके जाने हैं। आगे बढ़ते हैं, कैटायनिक मोनोडेंटेड लाइगेंड। कैटायनिक का मतलब समझ आ गया, जिन पे चार्ज क्या होगा? पॉजिटिव। मोनोडेंटेड कहने का मतलब कितने लोन पे डोनेट करेंगे? एक। सर इसमें से कौन कौन सा करके जाना है? तीनों ही करके जाना है यार, ये तो नाइट्रोसोनियम भी, NO2 पॉजिटिव भी और NH2 NH3 पॉजिटिव भी, हाइड्राजीनियम भी। आगे बढ़ते, एनायनिक लाइगेंड्स, ठीक है, एनायनिक मोनोडेंटेड। एनायनिक का मतलब नेगेटिव चार्ज होगा, मोनोडेंटेड का मतलब उनके पास क्या होगा? एक लोन पेयर। कौन कौन सा करके जाना है? F negative, Cl negative, Br negative, I negative, oxide, sulphide, एमाइडो, हाइड, आइमाइडो और हाइड्रो, बस इतने से कर जाइए। करने को बेटा आप सारे कर जाओ, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट हाँ ये याद करके जाने पड़ेंगे क्योंकि नॉमेनक्लेचर लिखने में एज वेल एज फॉर्मूला लिखने में आपकी बहुत ज्यादा हेल्प करेंगे। देखिए जी नेक्स्ट प्लीज क्या लिखा हुआ है, बाइडेंटेड लाइगेंड। मोनोडेंटेड लाइगेंड क्या थे? एक लाइगेंड एक लोन पेयर डोनेट कर रहा था। बाइडेंटेड क्या होंगे? एक लाइगेंड दो लोन पेयर डोनेट करेगा, उसे क्या बोलेंगे आप? Bidentate ligands. Ligands which has two donor atoms simultaneously, दो टू डोनर साइट, यानी कि दो लोन पेयर डोनेट करेगा। क्या करेगा? टू लोन पेयर डोनेट करेगा। सर एग्जांपल्स दीजिए ना इसका कि दो लोन पेयर इकट्ठा डोनेट करेगा। एक है इथाइलिन डाइअमीन, शॉर्ट फॉर्म में उसको ई एन लिखते हैं और ब्रैकेट के अंदर लिख देते हैं। सर क्या होता है ethylene diamine? C H two, C H two, उसके इधर भी एन एच टू, इधर भी एन एच टू। क्या आपको इसकी दोनों डोनर साइट, दोनों लोन पेयर जो डोनेट किए जा रहे हैं, क्या वो नजर आ रहे हैं आपको? एक तो ये और एक ये, ठीक, एक ये लोन पेयर डोनेट करेगा, एक ये लोन पेयर डोनेट करेगा। Total number of lone pair कितने डोनेट किए सेंट्रल मेटल एटम को? दो। तो ये क्या होगा? बाइडेंटेड लाइगेंड होगा। एक इधर लिखा हुआ है ऑक्सालेट, जब लाइगेंड की तरह काम करेगा उसे ऑक्सालेटो बोलेंगे, ठीक। जब लाइगेंड की तरह काम करेगा उसे क्या बोलेंगे? ऑक्सालेटो, ठीक। लिखा कैसे जाता है शॉर्ट फॉर्म में? ब्रैकेट में OX। सर या ये कहां से दो लोन पेयर डोनेट कर रहा है? ये देखिए, ये एक तो ये रहा ओ नेगेटिव, सॉरी, एक तो ये रहा नेगेटिव चार्ज और एक ये रहा नेगेटिव चार्ज, ठीक है। एक ये लोन पेयर डोनेट करेगा, एक ये लोन पेयर डोनेट करेगा, तो एक लाइगेंड दो लोन पेयर डोनेट कर रहा है, उसे क्या बोलेंगे आप? Bidentate ligand. मोनोडेंटेड का मतलब एक लोन पेयर डोनेट करेगा, बाइडेंटेड का मतलब दो लोन पेयर डोनेट करेगा। एग्जांपल कर लिया, ये न्यूट्रल बाइडेंटेड था, ये नेगेटिवली चार्ज बाइडेंटेड था। आगे बढ़ते हैं, पॉलीडेंटेड लाइगेंड, ठीक है। पॉलीडेंटेड लाइगेंड में क्या होगा? जब दो से ज्यादा लोन पेयर डोनेट करेगा एक लाइगेंड, यानी कि अगर तीन लोन पेयर डोनेट किए तो ट्राइडेंटेड, चार लोन पेयर डोनेट किए टेट्राडेंटेड, पांच लोन पेयर डोनेट किए पेंटाडेंटेड, सिक्स लोन पेयर डोनेट किए तो क्या बोलेंगे उसे? हेक्साडेंटेड। हेक्साडेंटेड लाइगेंड में से एक लाइगेंड बहुत इंपॉर्टेंट है जो आप सबको पता भी होगा, नाम क्या है उसका? सर उसका नाम है ई D T A, that is ethylene diamine tetra acetate, that is C H two, C H two, यहां पर N, यहां पर N, इधर C H two C O O negative, इधर C H two C O O negative. बेटा इथाइलिन डाइअमीन बनाया था ना, ये देखो जरा, क्या ये इथाइलिन डाइअमीन बनाया था ना, C H two, C H two, इधर भी N के साथ H और H, इधर भी N के साथ H और H, H हट के एसीटेट आयन लग जाएगा, H हट के एसीटेट आयन लग जाएगा, C H two C O O negative, C H two C O O negative. ये हेक्साडेंटेट लाइगेंड है सर, यानी कि एक ligand six lone pair donate करेगा। सर कहां से डोनेट करेगा सिक्स लोन पेयर? ये दो तो नजर आ ही रहे होंगे, ये तो इथाइलिन डाइअमीन में भी थे, दो नजर आ गए। थर्ड ये रहा जो O के ऊपर नेगेटिव चार्ज है, फोर्थ ये रहा जो O के ऊपर नेगेटिव चार्ज है, फिफ्थ ये रहा जो इस वाले O के ऊपर नेगेटिव चार्ज है, और सिक्स्थ ये रहा दैट इज उस वाले O के ऊपर नेगेटिव चार्ज है। तो दैट इज EDTA, जिसकी फुल फॉर्म क्या है, इथाइलिन डायमीन टेट्रा एसीटेट, और ये एक हेक्साडेंटेट लाइगेंड है, पॉलीडेंटेट तो है ही, हेक्साडेंटेट लाइगेंड है, यानी कि सिक्स लोन पेयर क्या करेगा, डोनेट करेगा। ठीक, आपके दिमाग में ये भी बात आ रही होगी sir acetate ion C H three C O O negative होता है, आपने तो C H two C O O negative लिखा है, बेटा वो हाइड्रोजन हटा है एक, तभी तो ये नाइट्रोजन के साथ बॉन्ड बनी है। अगर मैं यहाँ पर C H three C O O negative लिख देता तो कार्बन की पांच बॉन्ड्स हो जाती, जो कि पॉसिबल नहीं है। C H three C O negative में से एक एच हटा है और वही नाइट्रोजन के साथ बॉन्ड लगी है। ठीक है, EDTA बड़ा काम की चीज होती है। अगर अनफॉर्चुनेटली आपने कभी ऐसा करें मत आप, ठीक है, कुछ चीजें सिर्फ बताने के लिए होती हैं केमिस्ट्री में आपका इंटरेस्ट को क्रिएट करने के लिए, ना कि आप ऐसा करें। आपने घर पे देखा होगा कि घर पे इन्वर्टर बैटरीज के अंदर पानी कभी खत्म हो जाता है, ठीक है, that is after few months like two three four months, तो उस पानी को रेप्लिकेट करने, पानी को दोबारा डालने के लिए आप उसको ओपन करते हैं, उसमें डालते हैं। अगर जो बैटरी आपके घर पे लगी हुई है वो लेड बैटरी है, तो जैसे ही आप उसे ओपन करते हैं और खासकर अगर वो गर्म है तो उसमें से लेड के फ्यूम्स निकलते हैं। वो लेड के फ्यूम्स जो पर्सन पानी चेंज कर रहा होता है, क्योंकि उसके पास होगी बैटरी तो उसकी बॉडी के अंदर जा सकते हैं।
एंड उसके बाद नोजिया, वॉमिटिंग वगैरह स्टार्ट हो सकता है। फिर आप डॉक्टर के पास जाएंगे, अनफॉर्चुनेटली आपको जाना पड़ेगा अपने आप को सेव करने के लिए, ठीक है। जैसे आप उसके पास जाएंगे वो उसे बताएंगे कि ऐसे ऐसे बैटरी को ओपन किया था उसके बाद से ये वॉमिटिंग वगैरह हो रही है, तो वो EDTA का ही सॉल्ट का डेरिवेटिव देता है। EDTA पता क्या करता है, हमारी बॉडी के अंदर जाता है, लेड आयन जो हमारी बॉडी के अंदर चला गया उसके साथ एक कोऑर्डिनेशन कॉम्प्लेक्स बना लेता है और बॉडी के वेस्ट के थ्रू ही क्या निकल जाता है, बाहर निकल जाता है। EDTA का ही एक और सॉल्ट भी होता है जो प्योरिफिकेशन ऑफ वाटर में भी काम आता है, तो बड़ा इंपॉर्टेंट है, दैट इज EDTA। आगे बढ़ते, एम्बीडेंटेट लाइगेंड। सर ये एम्बीडेंटेट लाइगेंड होता क्या है? वो लाइगेंड जिसके पास एक से ज्यादा डोनर एटम होते हैं, एक से ज्यादा डोनर एटम होते हैं, उसे क्या बोलते हैं आप? एम्बीडेंटेट लाइगेंड। सर एग्जांपल दीजिए, जैसे ये देखिए CN नेगेटिव, यहां पर दो डोनर एटम है, कार्बन भी लोन पेयर डोनेट कर सकता है, नाइट्रोजन भी लोन पेयर डोनेट कर सकता है। अगर यहां से कार्बन लोन पेयर डोनेट करेगा तो इसे बोलेंगे साइनाइडो, और अगर नाइट्रोजन लोन पेयर डोनेट करेगा, ठीक है, किसको डोनेट करेगा? सेंट्रल मेटल एटम को, उसे क्या बोलेंगे? आइसोसाइनाइडो या आइसोसाइनो भी बोल सकते हैं, इसे साइनो भी बोल सकते हैं। एक और एग्जांपल, अगर यहां पर सल्फर लोन पेयर डोनेट करेगा सेंट्रल मेटल एटम को, इसे बोलेंगे थायोसाइनाइटो, और अगर नाइट्रोजन करेगा तो ये क्या कहलाएगा? आइसोथायोसाइनाइटो, ठीक है। तो ये है एम्बीडेंटेट लाइगेंड जिसमें एक से ज्यादा डोनर एटम प्रेजेंट होते हैं। कार्बन करेगा साइनो, नाइट्रोजन करेगा आइसोसाइनो, ये करेगा थायोसाइनाइटो, ये आइसोथायोसाइनाइटो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं मेरे बच्चे, नेक्स्ट इज फ्लेक्सीडेंटेट लाइगेंड। सर ये फ्लेक्सीडेंटेट लाइगेंड क्या होते हैं? कुछ लाइगेंड ऐसे होते हैं जो कभी-कभी मोनोडेंटेट की तरह काम करते हैं, कभी-कभी बाइडेंटेट की तरह काम करते हैं ना, हाईली एडजस्टेबल होते हैं, माहौल देख के अपने आप को उसी हिसाब से क्या कर लेते हैं, एडजस्ट कर लेते हैं, ठीक है। सर एग्जांपल बताइए, फ्लेक्सीडेंटेट का मतलब फ्लेक्सिबल डेंटिसिटी, कभी वन कभी टू, कभी वन कभी टू, कंडीशन देख के अपने आप को उसी माहौल में ढाल लेते हैं। सर एग्जांपल बताइए, sulphate ion, carbonate ion, sir इनके एग्जांपल बताइए ना। ये तो ये हुआ कि सल्फेट आयन फ्लेक्सीडेंटेट कितना काम कर रहा है, कहां पर काम कर रहा है, ये देखिए दो एग्जाम्पल हमने लिखे हुए हैं, कौन कौन से। पहला देखिए जरा, कोबाल्ट NH3 5 SO4 Cl। जनरली जो आपने कंपाउंड्स पढ़ने हैं इस चैप्टर में, coordination compounds, उनमें या तो कोऑर्डिनेशन नंबर 5 होगा या 6 होगा, सॉरी या 5 होगा या गलत बोला है, ठीक है। क्या जो भी आपको coordination compound इस चैप्टर में पढ़ने हैं, ठीक है, उनमें या तो कोऑर्डिनेट बॉन्ड्स बनेंगी कितनी, फोर या सिक्स, यानी कि कोऑर्डिनेशन नंबर या तो फोर या कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स, या कोऑर्डिनेशन नंबर फोर या कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स, ठीक है। पहले इसके बारे में देखते हैं, क्या ये सेंट्रल मेटल एटम है? यस सर। एटम कहना है, आयन कहना है, आपकी मर्जी, मैं आयन लिख रहा हूं। यहां पर, यहां पर पांच बॉन्ड्स तो इसने अमोनिया के साथ बना रखे हैं। क्या अमोनिया मोनोडेंटेड है? यस। कितनी बॉन्ड्स बनाता है? एक। पांच अमोनिया तो कितनी बन चुकी है? पांच, ठीक है। तो इसका मतलब सल्फेट आयन कितनी बॉन्ड्स बनाएगा कोबाल्ट के साथ? अभी अभी बताया, कोऑर्डिनेशन नंबर कितना बनाना है? सिक्स। ऑलरेडी कितनी बन चुकी है? फाइव। इसका मतलब सल्फेट यहां पर कैसे काम करेगा? मोनोडेंटेट की तरह, है ना। टोटल सिक्स बननी थी, फाइव ऑलरेडी बन चुकी है। Let's talk about this one, next one, ये वाला जो बना हुआ है cobalt N H three four S O four बाहर सी एल। क्या कोबाल्ट ने बॉन्ड्स कितनी बनानी थी? सिक्स, क्योंकि फोर तो ऑलरेडी बनी हुई है, ठीक है, और साथ में सल्फेट जुड़ा हुआ है, कोई ना कोई बॉन्ड तो बनाएगा। वन बनाएगा कि टू बनाएगा? सर यहाँ तो फोर बना सकता था या सिक्स बना सकता था, फोर ऑलरेडी बनी हुई है। सल्फेट ने अब मोनोडेंटेड की तरह काम करेगा कि बाइडेंटेड की तरह? सर फोर से सिक्स जाना है तो बाइडेंटेड की तरह काम करेगा। तो यहां पर सल्फेट आयन कैसे काम करेगा? बाइडेंटेड लाइगेंड की तरह। तो हो गए जी दो एग्जाम्पल, एक मोनोडेंटेड की तरह भी काम कर रहा है, बाइडेंटेड। ये आपको जैसे जैसे चैप्टर आगे बढ़ता जाएगा इसके बारे में और क्लैरिटी आपको होती जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं बेटा chelating ligand. Sir chelating ligand क्या होते हैं? इतना तो पता है, सेंट्रल मेटल एटम है, यस, उसके आसपास लाइगेंड्स है, यस, जो कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना रहे हैं। किसके साथ कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना रहे हैं? सेंट्रल मेटल एटम के साथ, ठीक। कुछ ऐसे लाइगेंड्स होंगे जो सेंट्रल मेटल एटम के साथ बॉन्ड बनाएंगे और उसके आसपास एक रिंग बना लेंगे। उसके आसपास क्या बना लेंगे? एक रिंग बना लेंगे। जैसे आप ये देखिए, ठीक है, ये मेरे हाथ लिटिल फिंगर है, इसमें जो रिंग मैंने पहन रखी है उसने चारों तरफ से मेरे रिंग को क्या किया हुआ है? इन सर्कल किया हुआ है। यहां पर भी ऐसा ही होगा, ठीक है। ये जो फिंगर है ये मान लीजिए सेंट्रल मेटल एटम है और ये जो रिंग है इसने क्या चिलेशन कर रखी है, चारों तरफ क्या बना रखी है, एक रिंग बना रखी है। Same is the case here, definition पढ़ सकते हैं, चाहे लाइगेंड बाइडेंटेड हो या पॉलीडेंटेड हो, वो अपने आप को सेंट्रल मेटल एटम के साथ ऐसे अटैच करते हैं, चाहे लाइगेंड बाइडेंटेड हो या पॉलीडेंटेड हो, वो अपने साथ सेंट्रल मेटल एटम को ऐसे अटैच करते हैं, ठीक है, कि इनके आसपास क्या बन जाती है, एक रिंग बन जाती है, ठीक है। इस रिंग को क्या बोलते हैं हम लोग? चिलेशन, ठीक। जैसे ये देखिए, क्या ये इथाइलिन डाइअमीन नजर आ रहा है? यस। ये रहा लोन पेयर, डोनेट करेगा, ये रहा लोन पेयर, डोनेट करेगा। देख रहे हैं एक रिंग बन गई है।
देख रहे हैं एक रिंग बन गई है, ठीक। अगर फाइव मेंबर रिंग बने या सिक्स मेंबर रिंग बने वो बहुत ज्यादा स्टेबल होती है। यहां पर कितने मेंबर बनी है? फाइव मेंबर। देखो जरा कौन कौन से फाइव मेंबर हैं जिन्होंने रिंग बना ली है। एक तो मेटल है ये, एक ये एन एच टू का एन, सी एच टू का सी, सी एच टू का सी और ये एन एच टू का एन, बन गई है फाइव मेंबर रिंग। अगर आपको कभी भी रिंग्स पहचाननी हो कि कितनी रिंग्स बनेगी, यहां पर फाइव मेंबर रिंग बनी है और कितनी बनी है, एक बनी है, ठीक है। तो रिंग्स कभी भी पहचाननी हो तो denticity minus one, denticity minus one, या इसकी इथाइलिन डाइअमीन की, ये इथाइलिन डाइअमीन है ना, डेंटिसिटी कितनी है, एक ये, एक ये, कितनी, दो, तो बाई डेंटेड था, डेंटिसिटी कितनी हो गई, दो, टू माइनस वन कितना आ गया, वन। क्या आपको रिंग्स पता चल गई, that is denticity minus one. ठीक, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्या है, लाइगेंड्स का क्लासिफिकेशन कर रहे हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे नॉर्मल या क्लासिकल लाइगेंड की, फिर हम बात करेंगे नॉन क्लासिकल, इसको पाई एसिड भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, पाई एसिड, पाई एसिड या पाई एक्सेप्टर लाइगेंड। आराम से ध्यान से सुनिए, लाइगेंड्स का क्लासिफिकेशन दो तरह से, एक नॉर्मल या क्लासिकल, दूसरा पाई एसिड लाइगेंड। सबसे पहले बात करते हैं नॉर्मल या क्लासिकल लाइगेंड। डेफिनेशन लाइगेंड की पढ़ चुके हैं, यस सर, कम से कम चार बार आप बता चुके हो। लाइगेंड डोनर की तरह काम करेगा, मेटल एक्सेप्टर की तरह काम करेगा, दोनों के बीच में क्या बन जाएगी, एक कोऑर्डिनेट बॉन्ड। फिर रिपीट कर रहा हूं, लाइगेंड डोनर और ये जो है मेटल जो है वो कैसे काम करेगा, एक्सेप्टर की तरह। बस यहां पर भी ऐसा ही होगा। ये रहा लाइगेंड, ये रहा मेटल, ये डोनर की तरह काम करेगा, यानी कि दो इलेक्ट्रॉन देगा। क्या आपको पता है दो इलेक्ट्रॉन जब भी किसी एक ऑर्बिटल में प्रेजेंट होते हैं उसे बोलते हैं फुल्ली फिल्ड ऑर्बिटल। क्या बोलते हैं उसे, फुल्ली फिल्ड ऑर्बिटल। तो ऐसे मैंने एक फुल्ली फिल्ड ऑर्बिटल को रिप्रेजेंट कर लिया। आप चाहो तो इधर भी बना सकते हो, कोई ऐसी टेंशन वाली बात नहीं है, but I am not bothered about all those things, मेरे को तो बस समझाना है। ये क्या रिप्रेजेंट क्या किया है सर आपने, I have represented fully filled orbital. किसका फुल्ली फिल्ड ऑर्बिटल, लाइगेंड का, ठीक है सर। ये ओवरलैप किसके साथ करेगा सर, ये डोनर की तरह काम करता है, इसके साथ काम कर, इसके साथ ओवरलैप करेगा, इसके किसके साथ, दैट इज एम्प्टी ऑर्बिटल के साथ। इसने दोनों लोन पेयर, इसने दोनों इलेक्ट्रॉन देने हैं, इसने वो दोनों इलेक्ट्रॉन क्या करने हैं, एक्सेप्ट करने हैं। तो यहां पर कौन सा ऑर्बिटल आएगा, दैट इज एम्प्टी ऑर्बिटल। क्या, दैट इज एम्प्टी ऑर्बिटल।
ऑफ मेटल, दोनों आपस में ओवरलैप करेंगे और कौन सी बॉन्ड बन रही है दोनों के बीच में, कौन सी बॉन्ड बन रही है दोनों के बीच में, दैट इज सिग्मा बॉन्ड। कौन सी बॉन्ड बन रही है दोनों के बीच में, दैट इज सिग्मा बॉन्ड। ये डोनर की तरह, ये एक्सेप्टर की तरह, दोनों के बीच में कौन सी बॉन्ड बन रही है, that is sigma bond. Sir इनके एग्जांपल बताइए, क्लासिकल लाइगेंड्स क्या कौन कौन से हैं? बहुत सारे हैं मेरे बच्चे, like H two O, C L negative, B R negative, ठीक है, ये इस तरह के एग्जाम्पल जो हैं ये क्या है, that is classical ligand. Bond कौन सी बनेगी, sigma, ligand, donor, metal, acceptor, इसका फुली फिल्ड ऑर्बिटल, इसका एम्प्टी ऑर्बिटल, दोनों आपस में ओवरलैप करेंगे और कौन सी बॉन्ड बन रही है, सिग्मा बॉन्ड बन रही है, ठीक है। नेक्स्ट वो कौन सा है, नॉन क्लासिकल लाइगेंड या पाई एसिड या पाई एक्सेप्टर। ध्यान से सुनिए और समझिए। क्लासिकल लाइगेंड हो गया, अब हम बात करेंगे नॉन क्लासिकल लाइगेंड या पाई एक्सेप्टर लाइगेंड। इसमें बेटा दो तरह की बॉन्ड्स बनेंगे, two types of bond. Sir कौन सी दो तरह की बॉन्ड बनेगी? पहला sigma donor, B pi acceptor. Sir ये क्या मतलब है सिग्मा डोनर पाई एक्सेप्टर? पहली बॉन्ड जो बनेगी वो तो बिल्कुल ऐसी ही बनेगी, लाइगेंड डोनेट करेगा, मेटल एक्सेप्ट करेगा, दोनों के बीच में सिंपल ऐसी ही बॉन्ड बनेगी, ठीक है। तो जैसे कि यहां पर मैं लिखने जा रहा हूं, ये देखिए, मेटल का एम्प्टी ऑर्बिटल, लाइगेंड का फुली फिल्ड ऑर्बिटल, ये आपस में ओवरलैप करेंगे। ये बेटा डोनर है, पता ही है आपको, ये एक्सेप्टर है, पता ही है आपको, ये फुली फिल्ड ऑर्बिटल है और ये एम्प्टी ऑर्बिटल है, ठीक। तो ये है सिग्मा डोनर की तरह काम करेगा। अब बात करते हैं पाई एक्सेप्टर की तरह, ठीक है सर। पाई एक्सेप्टर का क्या मतलब है, कैसे नहीं। अब दोबारा एक और बॉन्ड बनेगी, बट अब की बार उल्टा होगा। यहां पर लाइगेंड डोनर था, मेटल एक्सेप्टर था, यहां पर मेटल का फुली फिल्ड ऑर्बिटल ओवरलैप करेगा लाइगेंड के एम्प्टी ऑर्बिटल के साथ, इसका मेटल का फुली फिल्ड, लाइगेंड के एम्प्टी ऑर्बिटल के साथ। ये पाई स्टार ऑर्बिटल होगा, ठीक है। पाई स्टार का मतलब आपको पता ही है, anti bonding empty orbital, anti bonding orbital है। सर एम्प्टी कैसे बोल दिया, वो तो मैंने बताया ही है कि एक्सेप्टर की तरह काम करेगा, लोन पेयर किसी से लेगा। अरे लोन पेयर किसी से लेगा तो अपने पास जगह भी तो होनी चाहिए रखने के लिए। जगह कब होगी रखने के लिए? जब खाली होगा, क्योंकि एक ऑर्बिटल में कितने इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, दो, ठीक है। अब की बार मेटल जो है वो डोनर की तरह काम करेगा, लाइगेंड एक्सेप्टर की तरह काम करेगा। दो बॉन्ड्स बनेंगी, एक सिग्मा एक पाई, एक सिग्मा और एक पाई। देख रहे हैं ना, साइड वाइज ओवरलैपिंग से बन रही है, ठीक है। So that is sigma donor pi acceptor. Sir ऐसा क-, पहली बात तो ये पाई एसिड लाइगेंड्स होते कौन कौन से हैं ना, वो तो उनके एग्जांपल भी दिए थे। इनके एग्जांपल बड़े इंपॉर्टेंट है, पेपर में आ सकते हैं, ध्यान से सुनिएगा समझिएगा। पाई एसिड लाइगेंड्स कौन कौन से हो सकते हैं, मैं दो तीन के नाम लिख देता हूं आपको। CO, CN negative, NO2 negative, ये किनके एग्जांपल हैं, और भी है, ठीक है, बट यही मेनली आपके लिए है, that is pi acid ligands है, ठीक। सर पाई एसिड लाइगेंड से होता क्या है, ठीक है, दो बॉन्ड्स बनती हैं वो तो क्लियर आ गया, ठीक है। पाई एसिड लाइगेंड के कारण होती है सिनर्जिक बॉन्डिंग। सर ये सिनर्जिक बॉन्डिंग क्या होती है? दो बॉन्ड्स बननी है, सिग्मा पाई, पहली बॉन्ड में लाइगेंड इलेक्ट्रॉन दे रहा है। बेटा लाइगेंड जितने इलेक्ट्रॉन देगा लाइगेंड पे उतना ज्यादा पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, लाइगेंड पे उतना ज्यादा पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा क्योंकि इलेक्ट्रॉन दे रहा है। जब लाइगेंड पे जितना ज्यादा पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा वो मेटल से उतने ही ज्यादा इलेक्ट्रॉन लेगा क्योंकि लाइगेंड पे इलेक्ट्रॉन की कमी हो गई है, ठीक है। आप किसी की मुश्किल में जितनी हेल्प करोगे वो पर्सन भी जब आप मुश्किल में होंगे आपकी उतनी ही हेल्प करेगा। तो ये जितने ज्यादा इलेक्ट्रॉन देगा ये उतने ही ज्यादा फिर लाइगेंड जो है वो इलेक्ट्रॉन लेगा। इसी को क्या बोलते हैं, सिनर्जिक बॉन्डिंग। जितनी ज्यादा सिग्मा बॉन्ड स्ट्रॉन्ग उतनी ही पाई बॉन्ड भी क्या होगी, स्ट्रॉन्ग होगी, ठीक है। Stronger the sigma bond, stronger is the pi bond, stronger is the pi bond. इनके एग्जाम्पल आपने डेली लाइफ में सुने तो होंगे। सर कहां सुने? क्या सर्दियों में आपने सुना है, विंटर्स में कि खिड़कियों को बंद करके, विंडोज को क्लोज करके और अंगीठी जला के रूम में सोना नहीं चाहिए। कारण है, जब अंगीठी जलाते हैं तो कार्बन का इनकम्प्लीट कंबशन होता है। यस सर, ठीक है, कंबशन होता है, कंप्लीट भी और इनकम्प्लीट भी। इनकम्प्लीट कंबशन से क्या निकलती है? Carbon monoxide. Carbon monoxide अगर हम इनहेल कर लेते हैं तो अंदर जाके ब्लड के साथ, हीमोग्लोबिन के साथ Fe2 positive ion, CO अंदर गया, ठीक, दो बॉन्ड्स बनाएगा, एक जिसमें सिग्मा डोनर की तरह काम करेगा, लाइगेंड है, सिग्मा डोनर की तरह काम करेगा, और एक जिसमें ये पाई एक्सेप्टर की तरह काम करेगा। तो ये वाली बॉन्ड जो होगी वो क्या होगी? बहुत स्ट्रांग। अगर कार्बन मोनोऑक्साइड ना होता तो यानी कि ऑक्सीजन होती, वो सिर्फ और सिर्फ सिग्मा डोनर है, वो क्लासिकल लाइगेंड है, यानी कि वो सिर्फ सिग्मा बॉन्ड बनाता है, एक बॉन्ड बनाता। ये कितनी बॉन्ड्स बना रहा है? दो, दो बना रहा है, तो इसको तोड़ना क्या होगा? मुश्किल, इसको तोड़ना मुश्किल। इसका मतलब ऑक्सीजन अगर अंदर जाएगी भी तो वो कार्बन मोनोऑक्साइड को हटा नहीं पाएगी, नहीं हटा पाएगी तो इसका मतलब बॉडी के अंदर ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी और वो टिश्यूज या सेल तक नहीं रीच कर, कर पाएगी। अनफॉर्चुनेटली इसके कारण डेथ भी हो जाती है। एक और example, carboxy haemoglobin, this is carboxy haemoglobin, this is oxy haemoglobin. ये वाली बॉन्ड बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, क्यों? क्योंकि ये सिग्मा डोनर है, पाई एक्सेप्टर है, सिनर्जिक बॉन्डिंग होती है, बॉन्ड क्या होगी? बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग होगी। एक और एग्जाम्पल जो आपने सुना होगा, साइनाइड आयन, ठीक है, ये भी एक बहुत अच्छा जहर होता है, पॉइजन होता है। इसका भी कारण क्या है पता ही है आपको, कारण क्या है कि अगर ये ब्लड में चला गया फिर वही cyanide ion Fe2 positive ion के साथ सिग्मा डोनर पाई एक्सेप्टर की तरह काम करेगा, बहुत स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बना लेगा, ठीक है, सेम ही कारण वहां पर भी होगा। आगे बढ़ते हैं, स्टार्ट कर रहे हैं बेटा हम IUPAC nomenclature of coordination compounds, ठीक। IUPAC nomenclature बिल्कुल सिंपल नॉमेनक्लेचर की तरह होता है, लाइक जैसे ना बेटा NaCl लिखा हो, उसका नाम क्या होता है सर? उसका नाम होता है सोडियम क्लोराइड, ठीक है। पहले कैटायन नाम लिखा जाता है, फिर एनायन का, यहां पर भी ऐसे first cation is written then anion, ठीक है सर। सर हमें कैसे पता चलेगा कौन कैटायन है कौन एनायन है? देखो इतना थोड़ा बहुत तो पता होगा, बाकी मैं हेल्प कर देता हूं। आप सबसे पहले स्पेक्टेटर आयन देखा करो, क्या ये है स्पेक्टेटर आयन जो कोऑर्डिनेशन स्फीयर के बाहर होता है? यस, ये एनायनिक है, है ना, Cl के ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है, इतना तो पता ही है। अगर ये एनायनिक है तो मेरे बच्चे ये क्या होगा? कैटायनिक होगा।
और पहले किसका नाम लिखा जाएगा? कैटायन का, और फिर किसका लिखा जाएगा? एनायन का। सर एक और एग्जांपल, बिल्कुल, K four F E C N six, ठीक है। क्या इतना तो पता होगा कि के कैटायन है, so this is cation and this is anion. अगर मुझे इसका नाम लिखना होगा मेरे बच्चे तो पहले इसका नाम लिखा जाएगा और फिर इसका, पहले कैटायन का फिर एनायन का। पहला रूल क्लियर है? Yes sir. सेकंड, आगे बढ़ते हैं, इन कोऑर्डिनेशन स्फीयर, जब कोऑर्डिनेशन स्फीयर का नाम लिखेंगे, फर्स्ट लाइगेंड्स आर रिटन, पहले बेटा लाइगेंड लिखा जाए, बताना कोऑर्डिनेशन स्फीयर के अंदर दो चीजें होती हैं, लाइगेंड्स होते हैं और सेंट्रल मेटल एटम होता है, ठीक है। पहले लाइगेंड लिखे जाएंगे, first ligands are written and then central metal atom is written. इसको भी थोड़ा और रिफाइन कर लेते हैं। पहले लाइगेंड्स रिटन होंगे इन अल्फाबेटिकल ऑर्डर, मतलब समझाता हूं, just give me a sec. Then CMA, CMA मतलब सेंट्रल मेटल एटम या आयन। पहले लाइगेंड लिखे जाएंगे फिर सेंट्रल मेटल एटम लिखा जाएगा, ठीक। सर लाइगेंड अगर एक से ज्यादा होते तो अल्फाबेटिकल ऑर्डर में लिखे जाएंगे। कहने का मतलब है कि अगर कोई ए से शुरू होता है लाइगेंड, पहले उसको लिखो, फिर बी वाले को या सी वाले को या डी वाले को या ई वाले को, ठीक। अल्फाबेटिकल ऑर्डर का मतलब समझ आ गया, ठीक। लाइगेंड्स कौन कौन से हैं, उनका नाम क्या क्या लिखा जाता है, ये पहले भी बता दिया गया है, ऐसे ही दोबारा लिखा हुआ है। जैसे कार्बोनेट है, ध्यान से याद रखना, अगर जिस जो भी लाइगेंड आइड पे एंड होता है, किस पे एंड होता है? आइड पे, रिप्लेस्ड बाय आइडो और ओ। मतलब समझाता हूं, अगर Cl नेगेटिव है, क्लोराइड आइड पे एंड हो रहा है, तो उसका नाम पता क्या लिखा जाएगा? आइड की जगह या तो आइडो आ जाएगा, क्लोराइडो आ जाएगा, या आइड की जगह ओ आ जाएगा, यानी कि क्लोरो आ जाएगा। सर एग्जांपल एक और बताओ, C N negative, C N negative, ठीक है, दैट इज साइनाइड, या तो साइनाइड की जगह ई की जगह ओ आ जाएगा, साइनाइडो, या पूरा आइड हटा दो और ओ लग जाएगा, यानी कि साइनो। ये बात समझ आ गई। जिसका नाम एट पे एंड होता है, रिप्लेस्ड बाय एटो, यानी कि अगर कोई सल्फेट है तो उसका नाम क्या आ जाएगा? सल्फेटो। कार्बोनेट है तो उसका नाम क्या होगा? कार्बोनेटो। कब लिखेंगे उसे कार्बोनेटो? जब वो लाइगेंड की तरह काम करेगा, ठीक है। और नाइट्रेट है तो नाइट्रेटो, ठीक है, एट को एटो आ जाएगा, ठीक है। ये वही सारे लिखे हुए हैं। आगे बढ़ते हैं।
Third rule, if same ligand is present more than once, अगर कोई लाइगेंड एक से ज्यादा बार प्रेजेंट है, देन यूज प्रीफिक्स, उसके नाम के आगे प्रीफिक्स यूज करो। क्या? अगर एक लाइगेंड दो बार प्रेजेंट है तो उसके नाम के आगे डाई लगा दो, तीन बार है ट्राई लगा दो, चार बार है टेट्रा लगा दो, एंड सो ऑन। सर एग्जांपल बताइए। देखो बेटा एक आध नाम लिख के देखते हैं ताकि आपको ज्यादा अच्छे तरीके से क्लैरिटी हो सके। एक पॉइंट बता दूं फिर उसके बाद ये क्वेश्चन करता हूं। आफ्टर राइटिंग लाइगेंड्स, अभी अभी बोला था ना कोऑर्डिनेशन स्फीयर के अंदर पहले लाइगेंड्स लिखे जाएंगे अल्फाबेटिकल ऑर्डर में और फिर सेंट्रल मेटल एटम लिखा जाएगा। After writing ligands CMA is written, central metal atom is written along with oxidation number. Central metal atom लिखा जाएगा और साथ में उसकी क्या लिखी जाएगी, ऑक्सीडेशन नंबर। जैसे ये देखिए, क्या सबसे पहले हम लोग चेक कर लें, ये कैटायन है और ये एनायन। पहले कैटायन का नाम लिखा जाता है बेटा और फिर किसका लिखा जाता है, एनायन का लिखा जाता है। तो पहले कैटायन फिर एनायन, एग्रीड। दूसरी बात, क्या यहां पर सेंट्रल मेटल एटम है और लाइगेंड है? यस सर, पहले लाइगेंड लिखा जाता है फिर सेंट्रल मेटल एटम लिखा जाता है, ठीक है। लाइगेंड्स अमीन, यहां जब भी अमोनिया लाइगेंड की तरह यूज होता है उसका नाम होता है अमीन, और अमीन के स्पेलिंग होते हैं A double M I N E. Ammonia जब भी लाइगेंड की तरह यूज होता है तो उसका नाम होता है अमीन, और अमीन के स्पेलिंग होते हैं A double M I N E. लिखा हुआ है पीपीटी में जो अभी आपने देखी थी। कितने अमीन है? हेक्सा, छह बार है ना, हेक्सा अमीन। क्या लाइगेंड्स लिख लिए? यस। उसके बाद सेंट्रल मेटल एटम लिखो, कौन है? Cobalt is written along with its oxidation number in Roman numerals, ठीक है। मुझे इसका ऑक्सीडेशन नंबर निकालना है, निकालना आता है सर, आप अभी थोड़ी देर पहले सिखाया था। एक्स अमोनिया का सिक्स इंटू जीरो, क्लोरीन का three into minus one is equal to zero, यानी कि एक्स कितना आ जाएगा, प्लस थ्री। लो भाई आगे क्या यहां तक क्लियर है? पहले लाइगेंड्स, फिर सेंट्रल मेटल एटम, उसका ऑक्सीडेशन नंबर, बाद में पूरा कैटायन लिखा गया, यस, उसके बाद क्या लिखेंगे? एनायन। एनायन क्या है? Cl नेगेटिव, क्या नाम होगा उसका? क्लोराइड। अरे सर अभी तो आप कह रहे थे कि क्लोराइड अगर होगा तो उसका नाम क्लोराइडो लिखा जाएगा या क्लोरो लिखा जाएगा। कब? जब वो लाइगेंड की तरह काम करता। ये तो किस तरह काम कर रहा है? स्पेक्टेटर आयन की तरह। लाइगेंड की तरह कहने का मतलब है अगर यही Cl अंदर होता, कोऑर्डिनेशन स्फीयर के अंदर होता, तब मैं इसका नाम लिखता, या तो क्लोराइडो लिखता या क्लोरो लिखता, ठीक है। उसके नाम के आगे वो भी लगाता ट्राई, क्योंकि तीन बार है ना, ट्राई क्लोराइडो या ट्राई क्लोरो लगाता है, बट कोऑर्डिनेशन स्फीयर के बाहर है, स्पेक्टेटर आयन का सिर्फ नाम लिखा जाता है, दैट इज क्लोराइड, कोई बाई ट्राई टेट्रा वगैरह नहीं आता। एक दो क्वेश्चन और करते हैं ताकि आपका कॉन्फिडेंस थोड़ा बिल्डअप हो सके, बट मेरे ख्याल से एक दो रूल बता लें। चलो क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं या रूल बताते हैं यार, एक ना एक और सुनो। If coordination sphere is anionic, अगर कोऑर्डिनेशन स्फीयर एनायनिक हो, then central metal atoms name ends with eight. अगर कोऑर्डिनेशन स्फीयर एनायनिक है पहली बात, तो सेंट्रल मेटल एटम का नाम के एंड में क्या आ जाएगा? एट आ जाएगा। और एट भी पता कहां पे आएगा? दैट ए टी ई कब आएगा? उसके, uh, what do you call it, Greek name के साथ। मैं समझाता हूं, समझाता हूं। जैसे मान लो सेंट्रल मेटल एटम जो है वो क्रोमियम है, तो उसका नाम हो जाएगा क्रोमेट। अगर जिंक है तो उसका नाम हो जाएगा जिंकेट, जिंकेट। सर अगर सिल्वर है तो इसका नाम हो जाएगा अर्जेंटेट। सिल्वरेट नहीं भाई, ग्रीक नेम आप ग्रीक कह लो, रोमन कह लो, जो भी नेम्स होंगे इनके अलग अलग कैटेगरी में, हमें क्या लेना देना। अगर sir central metal atom gold हो, दूसरी बात ठीक है, ये कि, आ, एनायनिक स्फीयर हो, कोऑर्डिनेशन स्फीयर एनायनिक हो, तो इसका नाम गोल्ड नहीं आएगा, इसका नाम आएगा ऑरेट। आ, सर और कोई बताओ, और कोई कौन सा, जैसे निकल, निकलेट। सर अगर लेड होता, लेड तो होता प्लम्बेट, है ना। और बताओ सर, और कौन सा रह गया कोई और आपके माइंड में आ रहा हो? हाँ, कॉपर होता क्यूपरेट, ठीक है, मरकरी होता, ठीक है। आ, तो उसी हिसाब से हम सबके क्या लिख देते, नाम लिख देते, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, एक क्वेश्चन इसका कर लेते हैं, फिर उसके बाद आगे और क्वेश्चन, क्वेश्चन ही कर रहे हैं अभी इसके, बट एक क्वेश्चन इसका कर लेते हैं, थोड़ा सा ना आपको कॉन्फिडेंस आ जाएगा। अच्छा हाँ, एफ ही होता तो नाम हो जाता फेरेट, प्लीज हैव ए लुक, मुझे इसका आईयूपीएसी नेम लिखना है। मेरे बच्चे सबसे पहले आप चेक करिए ये जो कोऑर्डिनेशन स्फीयर है क्या ये एनायनिक है? यस। ये जो है कोऑर्डिनेशन स्फीयर से पहले ये, ये क्या है सर? ये है कैटायन। तो पहले किसका नाम लिखा जाएगा सर? पहले कैटायन का, फिर एनायन का। ठीक सर, कैटायन का नाम क्या लिखूं? ट्राई पोटेशियम लिखूं? नहीं, ये स्पेक्टेटर आयन है। स्पेक्टेटर आयन का के नाम के आगे बाई ट्राई टेट्रा पेंटा नहीं आता है। सिर्फ क्या लिखूंगा? पोटेशियम। क्या लिखूंगा? पोटेशियम। पहला लेटर कैपिटल, बाकी सब स्मॉल। क्या ये कोऑर्डिनेशन स्फीयर है? यस। ये एनायनिक है? यस। कोऑर्डिनेशन स्फीयर में ये पता है ना लाइगेंड्स हैं और ये सेंट्रल मेटल एटम है। पहले क्या लिखा जाएगा? पहले लाइगेंड्स लिखे जाएंगे, दैट इज सिक्स है तो हेक्सा। फिर भाई क्या लिखना है? साइनाइड है, साइनाइडो या साइनो दोनों ही सही होंगे। मैं साइनाइडो लिख देता हूं क्योंकि कोऑर्डिनेशन स्फीयर एनायनिक है तो इसका नाम आयरन नहीं लिखा जाएगा। क्या लिखा जाएगा इसका नाम? सर इसका नाम लिखा जाएगा फेरेट लिखा जाएगा। सो फेरेट। जब भी सेंट्रल मेटल एटम लिख देते हैं उसके बाद लिखते हैं उसका ऑक्सीडेशन नंबर करके देखते हैं। एक्स सी एन पर माइनस वन तो सिक्स का कितना होगा? माइनस सिक्स। पोटेशियम पर प्लस वन तो थ्री का कितना होगा? Plus three is equal to zero. X कितना आ जाएगा? प्लस थ्री। लो जी प्लस थ्री। मेरे ख्याल से आपको यह समझ आ गया। कुछ और क्वेश्चंस करते हैं मेरे बच्चे ताकि आपका कंफर्ट लेवल इंक्रीज होता जाए। देखिए जी, write the IUPAC names of the following. बहुत आसान से शुरू कर रहे हैं। क्या ये एनायनिक है? यस सर। पहले कैटायन का नाम फिर एनायन का नाम, बहुत सिंपल है। लाइगेंड्स पहले, सेंट्रल मेटल एटम बाद में। हेक्सा अमीन, कोबाल्ट, कोबाल्ट आएगा ना, कोबाल्टेट तो नहीं आएगा, नहीं आएगा सर। ये एनायनिक है और ये क्या है? कैटायनिक। जब भी कोऑर्डिनेशन स्फीयर कैटायनिक होता है सिंपल नेम आता है। एनायनिक होता, अगर कोऑर्डिनेशन स्फीयर एनायनिक होता तब आता कोबाल्टेट। ठीक है, कोबाल्ट। यहां पर ऑक्सीडेशन स्टेट फाइंड आउट कर लेते हैं। लास्ट में क्या आएगा? क्लोराइड। ऑक्सीडेशन स्टेट कैसे फाइंड आउट करूंगा? X six into zero, three into minus one is equal to zero, कितना आ जाएगा? थ्री।
इसके बारे में और बात करते हैं। ये एनायन है तो ऑब्वियसली ये क्या हो जाएगा, कैटायन। पहले कैटायन का नाम फिर एनायन का नाम। सर यहां पर ये तो सेंट्रल मेटल एटम हो गया, चलो ये तो बाद में लिखा जाएगा लाइगेंड्स के बाद। लाइगेंड दो तरह के हैं, एक तो अमीन भी है और एक क्लोरो भी है। सर पहले कौन सा लिखा जाएगा? पहले लिखा जाएगा अल्फाबेटिकल ऑर्डर में। लाइगेंड्स किसमें लिखे जाते हैं? अल्फाबेटिकल ऑर्डर में। पहले अमीन लिखा जाएगा फिर क्लोरो लिखा जाएगा। सर क्या, कै, कैसे लिखे, मतलब कि डाई क्लोरो पहले लिखे कि टेट्रा अमीन पहले लिखे? बेटा हमें ए अमीन का ए देखना है, क्लोरो का सी देखना है, ना कि टेट्रा अमीन का टी और डाई क्लोरो का डी। अल्फाबेटिकल ऑर्डर में नाम अमीन से देखना और क्लोरो से देखना है, ठीक है। तो उस हिसाब से tetra, di, tri, tetra, penta, hexa का पहला वर्ड नहीं देखना, हमें तो लाइगेंड का पहला वर्ड देखना है। तो टेट्रा अमीन, डाई, फिर वही या तो क्लोराइडो या क्लोरो, दोनों ही सही है। एक पुराना कन्वेंशन है, एक नया कन्वेंशन है। पहले कहते थे क्लोराइडो बोलो, अब बोलते हैं क्लोरो बोलो, ठीक है, दोनों ही सही है। क्यों दोनों सही है? क्योंकि जो अपनी हमारी एनसीईआरटी है उसमें पुराना कन्वेंशन चल रहा है, ठीक है, और जो अभी नया कन्वेंशन आ चुका है, ठीक है। तो पास्ट में भी ऐसा हुआ है, जब भी क्वेश्चन आया तो अगर दोनों में से किसी से भी आंसर लिखा हुआ है तो दोनों को मार्क्स मिले हैं, ठीक। तो टेट्रामीन डाइक्लोराइडो लाइगेंड्स लिखे गए, सेंट्रल मेटल एटम लिखूंगा। क्या सर इसका नाम क्रोमियम आएगा कि क्रोमेट आएगा? सर ये एनायनिक है, ये कैटायनिक है, कोऑर्डिनेशन स्फीयर कैटायनिक होगा तो क्रोमियम आएगा, अगर एनायनिक होता तो क्रोमेट आता। मेरे बच्चे यहां पर ऑक्सीडेशन स्टेट और लास्ट में क्या आएगा, क्लोराइड। ऑक्सीडेशन स्टेट कैलकुलेट करते हैं। यहां पर x four into zero, two into minus one, one into minus one is equal to zero. बेटा इसको सॉल्व पता है ना, अमीन के ऊपर जीरो होता है, सीएल के ऊपर माइनस वन होता है, टू इंटू माइनस वन, या यहां पर भी सीएल के ऊपर माइनस वन होगा। क्या x is equal to plus three आ जाएगा? यस सर, तो ये लिख दिया। जब भी सेंट्रल मेटल एटम लिखते हैं उसके बाद उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट लिखते हैं रोमन न्यूमरल्स में। और क्वेश्चन करते हैं, K three F E C N six, पहले ये पोटेशियम, मेरे को लग रहा है मैं ये वाला कर चुका हूं ऑलरेडी, तो फिर इसकी जगह के फोर कर देता हूं। पोटेशियम पता है ना, टेट्रा पोटेशियम नहीं, पोटेशियम, इसका नाम hexa cyanido ferrate. Sir oxidation state बताओ, एफ ई की फाइंड आउट करनी है सेंट्रल मेटल एटम की, एक्स एक सी एन पे माइनस वन तो सिक्स सी एन पे सर माइनस सिक्स, एक पोटेशियम पे प्लस वन तो फोर पोटेशियम पे प्लस फोर। इतना तो पता होगा पोटेशियम फर्स्ट ग्रुप का एलिमेंट होता है, कंबाइंड स्टेट में कितना शो करता है प्लस वन, तो चार है तो कितना शो करेगा प्लस फोर। यहां पर एक्स कितना आ जाएगा प्लस टू।
एक बहुत ही अच्छा केस है जो आपके सामने लिखा हुआ है, इसको ध्यान से सुनिएगा, समझिएगा। जब भी H स्पेक्टेटर आयन की तरह काम करेगा और कैटायन की तरह काम करेगा, ये रहा, है ना, स्पेक्टेटर आयन है, यस सर, कोऑर्डिनेशन स्फीयर के बाहर जो होता है वो स्पेक्टेटर आयन होता है, और ये H पॉजिटिव आयन है। सर आपको कैसे पता ये H पॉजिटिव आयन है, ये H नेगेटिव भी तो हो सकता है। पहले कैटायन लिखा होता है, अभी फॉर्मूले में भी पढ़ेंगे हम लोग, पहले कैटायन लिखा होता है फिर एनायन लिखा होता है, तो इसका मतलब ये H पॉजिटिव है यानी कि ये कैटायन है, ठीक। तो इसका मतलब ये एनायन हो गया, एग्रीड। जब भी H स्पेक्टेटर आयन की तरह काम करेगा, पहले लिखा होगा, इसका नाम हम नहीं लिखेंगे, बट क्या पहचान होगी, कैसे करेंगे बताता हूं। AuCl4, ठीक है, पहले लाइगेंड्स फिर सेंट्रल मेटल एटम। लो जी, लाइगेंड्स कौन है? Cl टेट्रा, चार है ना, क्लोराइडो, ठीक। अब देखो, अब बात को ध्यान से सुनना समझना। अगर H पॉजिटिव आयन जो है कैटायन की तरह काम कर रहा होगा, तो ये जो सेंट्रल मेटल एटम होगा, जो सेंट्रल मेटल एटम होगा उसके नाम के एंड में IC आ जाएगा, 8 की जगह IC आ जाएगा। पता है ना ये एनायनिक है, एनायनिक है तो उसका नाम आना चाहिए था और रेट, और रेट नहीं आएगा, नाम आएगा ऑरिक। क्या आएगा? Auric, A U R I C. Oxidation state last में एसिड। सर ये एसिड कहां से आया पता है ना, पानी में डालोगे तो H पॉजिटिव आयन दे देगा, और जो पानी में डालने पर H पॉजिटिव आयन देता है उसी को क्या बोलते हैं? एसिड। सर ऑक्सीडेशन स्टेट लिखो, बिल्कुल X, एक Cl का माइनस वन, फोर Cl का माइनस फोर, एक H का प्लस वन, प्लस वन ही है, तो X कितना आ गया? प्लस थ्री। ये देखो, मैं आपको एक बार रिपीट कर देता हूं, जब भी H प्रेजेंट होगा, स्पेक्टेटर आयन की तरह प्रेजेंट होगा, उसका नाम जो है लिखा नहीं जाएगा, एंड में क्या आ जाएगा? एसिड आ जाएगा, ठीक। एक बात। दूसरी बात, जो सेंट्रल मेटल एटम होगा उसका नाम 8 में एंड नहीं होगा, IC में एंड होगा, दैट इज, ठीक है, और रेट नहीं आएगा और रिक आएगा, ठीक। सर कुछ कुछ समझ आ गया, एक और एग्जांपल करा देते तो मजा आ जाता। बिल्कुल जी, ये देखिए, हम जानते हैं, ठीक है, इतने टाइम से पढ़ा रहे हैं तो ऑब्वियसली आपकी जो भावनाएं हैं उनको समझते हैं। आप एक बार इसे ट्राई करिए, मैं तब तक पानी पी लेता हूं, ठीक है।
चलिए शुरू करते हैं जी। सबसे पहले क्या यहां पर H जो है वो स्पेक्टेटर आयन की तरह काम कर रहा है? यस सर, ठीक है, इसको अभी छोड़ दीजिए पहले तो, यानी कि लास्ट में एसिड आएगा, लिख लेंगे, बट पहले इसका नाम तो लिखें। इसका नाम क्या है? पहले लाइगेंड्स फिर central metal atom. Hexa chlorido, chlorido या क्लोरो आपकी मर्जी, चलो आपकी बार क्लोरो लिख देते, ठीक। उसके बाद इसका नाम क्या आएगा? प्लेटिनम आएगा, प्लेटिनेट आएगा कि प्लेटिनिक आएगा? सर ये एनायनिक है, है ना बेटा, ये कैटायन है तो ये एनायनिक है, तो आना चाहिए था प्लेटिनेट, बट आएगा क्या? प्लेटिनिक। जब भी हाइड्रोजन स्पेक्टेटर आयन की तरह काम करेगा तो नाम जो है मेटल का वो आईसी से खत्म होगा, यानी कि प्लेटिनिक ऑक्सीडेशन स्टेट लिखेंगे। लास्ट में क्या आएगा? एसिड। पता है ना ये एसिड क्या इंडिकेट कर रहा है? Hydrogen as spectator ion. अब इनकी ऑक्सीडेशन स्टेट फाइंड आउट करनी है, कर लेते हैं। प्लेटिनम की एक्स, एक Cl की माइनस वन, सिक्स Cl की माइनस सिक्स, एक हाइड्रोजन का प्लस वन, दो हाइड्रोजन का plus two is equal to zero. तो x कितना आ जाएगा? प्लस फोर। लो भाई कितना आ गया? प्लस फोर, ठीक है। तो मेरे ख्याल से ये भी क्लियर हो गया। मैं आगे दो एग्जांपल आपको करा रहा हूं, एक F एक इसके अगले वाले में है, ठीक है। इसमें एक छोटी सी चीज है जो आपको याद करनी पड़ेगी। एग्जाम्पल इतने ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं कि पेपर में पूछे गए हैं पास्ट में, आगे भी पूछे जा सकते हैं, इसी कारण इनको करा रहा हूं और इस बात का ख्याल रखिएगा। पता है किस बात का ख्याल रखना है? ये उसमें भी बनता है ब्राउन रिंग टेस्ट में, नाइट्रेट आयन के टेस्ट में, ठीक है, उसमें भी बताया था मैंने, अगर आपने वो क्लास अटेंड करी है, मैं यहां पर दोबारा बता रहा हूं। यहां पर NO ना वैसे दो ऑक्सीडेशन स्टेट में पाया जाता है, एक तो न्यूट्रल यानी कि जीरो और एक पाया जाता है प्लस वन में। यहां पर ये प्लस वन में, किसमें प्लस वन में, याद करना पड़ेगा, याद करके जाना, फायदे में रहोगे, ठीक। बाकी तो कुछ बताने वाली चीजें हैं नहीं इसमें। शुरू करते हैं नाम। ये कैटायन, ये क्या है? एनायन। पहले कैटायन का नाम फिर एनायन का नाम। पेंटा एक्वा, पानी को एक्वा बोला जाता है, तो पेंटा एक्वा। NO पे जब पॉजिटिव चार्ज होता है इसका नाम होता है नाइट्रोसोनियम। क्या नाम होता है इसका? नाइट्रोसोनियम। मैं दिखाऊं कहां है नाइट्रोसोनियम? ये रहा मेरे बच्चे, NO पॉजिटिव नाइट्रोसोनियम, अच्छे तरीके से नजर आ जाएगा नाइट्रोसोनियम।
कहाँ गया भाई, थे भाग रहा है, हाँ ये रहा भाई, पेंटा एक्वा। इसका नाम क्या हो जाएगा मेरे बच्चे? नाइट्रोसोनियम, ठीक है सर। उसके बाद ये रहा एफई, सेंट्रल मेटल एटम, क्या नाम लिखूंगा इसका? आयरन। सर फेरेट नहीं लिखेंगे बेटा, ये एनायन है, ये कैटायन है। कोऑर्डिनेशन स्फीयर जब कैटायन होगा तब नहीं लिखते, कोऑर्डिनेशन स्फीयर एनायन होता है तब उसका नाम लिखते हैं, ठीक है। एट में ऑक्सीडेशन स्टेट लिख लेते हैं, एंड में क्या आएगा? सल्फेट। चलो सर इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट बताओ, इसकी फाइंड आउट करनी है। एक्स रख ली, वाटर पता ही है न्यूट्रल होता है, लिखने की जरूरत नहीं। एनओ के ऊपर प्लस वन, एक एसओ फोर के ऊपर माइनस टू, सबको पता है कितना आ जाएगा, एक्स कितना आ जाएगा, प्लस वन आ जाएगा। लो मेरे बच्चे यहां पर क्या आ गया, वन आ गया, ठीक। आगे बढ़ते हैं, याद रखना इसमें NO प्लस वन में होता है बेटा, याद करके जाओगे, छोटी सी चीज है, कोई मैंने बहुत बड़ा फॉर्मूला नहीं बताया है याद करने के लिए। फिजिकल में भी तो फॉर्मूले याद करते हो ना, अपना, उसमें भी बायो में भी होते हैं कई जगह तो फॉर्मूले, ठीक है। हमारे यहाँ भी तो एक चीज तो याद करी जा सकती है, दैट इज ऑर्गेनिक में भी तो रिएक्शंस याद करते हो ना, तो यहाँ पर भी तो एक छोटी सी चीज याद करी जा सकती है, ठीक है। पता नहीं लोग जब इनऑर्गेनिक में एक छोटी सी चीज भी याद करना होती है उसको रट्टा बोल देते हैं। बाकी सब्जेक्ट्स में चाहे वो फिजिक्स हो, केमिस्ट्री के बाकी चीजें हो, या मैथ हो या बायो, तो उसको बोलते हैं समझ ला, समझना, हाँ ना, हाँ हाँ समझ लिया ना, समझ लिया। अब समझने के बाद याद कर लो, मतलब इनऑर्गेनिक का नाम आ गया तो उसे रट्टा, ठीक है, और बाकी सब्जेक्ट्स का नाम आ गया, हाँ याद, याद कर लेना, अब समझा दिया ना, अब याद कर लेना। अरे भाई कमाल है यार, इतनी पार्शियलिटी, ठीक। वैसे इस पार्शियलिटी में हम भी शामिल हैं, ठीक है, मैं भी ऐसा ही करता हूँ, <laughs> बट स्टिल ये सही नहीं है, ऐसा नहीं करना चाहिए, ठीक है। चलिए, जैसा कि आपसे दो मिनट बात भी करते हैं, ठीक है। आप सबको पता आपका एग्जाम आने वाला है, ठीक है, and I believe, I hope and I wish कि आप लोग अभी राइट नाउ अपना बेस्ट एफर्ट दे रहे होंगे, आपने जी जान लगा के रखी होगी अभी तक, बिकॉज ये डिटरमाइन करने वाला है कि अगले, होप सो आपकी उम्र जो है वो बहुत लंबी हो, बट कम से कम सत्तर साल की और उम्र तो है ही कि अगले सत्तर साल वो स्टेथोस्कोप आपके गले में पड़ा रहेगा या नहीं पड़ा रहेगा, ठीक है। सो मेक श्योर करिए, दिन रात एक कर दीजिए, आप में अनलिमिटेड पोटेंशियल है, ठीक है, इस बात का आप विश्वास रखिए। हाँ, उसको आप टैप आउट कर पाए, आप उसे रियलाइज कर पाए या ना कर पाए, ठीक है। कई लोगों को रियलाइजेशन बहुत लेट होता है, आज से पांच साल बाद, दस साल बाद पता चलता है यार मैं कर सकता था, उस समय मैं कर सकता था या कर सकती थी, बट ऑब्वियसली वो रियलाइजेशन बहुत लेट हुआ है। अब उसके फ्रूट भी मतलब टाइम बीत चुका है, उसके बाद तो देखो कुछ हो नहीं सकता, ठीक है। Believe me, you have it in you, anybody can do anything. एक बस बात वही है कि आपके पास उतनी मेहनत करने की शक्ति जो है उसको आप अनटैप कर लें, है ना। नहीं तो कहीं जाने जो है वो मतलब कि उसको अनटैप ही नहीं कर पाते और पूरी उम्र बीत जाती है। कहीं जाने कर लेते हैं आज से पाँच सात दस साल बाद, पर तब तक टाइम बीत चुका होता है। सो मेक श्योर करिए कि आप मेहनत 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 और जितनी कड़ी मेहनत कर सकते हैं करिए, ठीक है। और मुझे पता है आप उन बातों को सुन भी रहे होंगे। वापिस आते हैं टॉपिक की तरफ, आगे बढ़ते हैं मेरे बच्चे। एक ये भी एग्जाम्पल है, इसमें भी एक छोटी सी बात याद रख लीजिएगा कि NO प्लस वन में है, बस खत्म। थोड़ा नजर नहीं आ रहा वो NO, कलर चेंज कर लेते हैं, NO प्लस वन में, बस बेटा खत्म हो गया। बाकी तो फिर पता ही है क्या लिखना है इसका नाम, सर सोडियम। सर लाइगेंड्स में सबसे पहले कौन सा लिखा जाएगा अल्फाबेटिक ऑर्डर में, इसका साइनो, इसका नाइट्रोसोनियम, तो पहले साइनो, पेंटा साइनो नाइट्रोसोनियम। आगे क्या आएगा सर, एफई आयरन लिखा जाएगा, फेरेट लिखा जाएगा कि फेरिक लिखा जाएगा। सर ये एनायनिक है और जब भी एनायनिक होता था उसके नाम के एंड के पीछे क्या आता था, फेरेट। सर ऑक्सीडेशन स्टेट भी बताई दो लगे हाथ, एक्स सी एन, एक के ऊपर माइनस वन, फाइव के ऊपर minus five, plus one, plus two, कितना आ गया मेरे बच्चे, एक्स कितना आ गया, दैट इज थ्री, और फाइव इसमें से गया है तो टू आ जाएगा, दैट इज, ठीक है। तो ये रहा हमारा नॉमेनक्लेचर के बारे में, बहुत सारी चीजें कराई, एग्जाम्पल कराए ताकि आप एक कंफर्टेबल जोन में रहें। आगे बढ़ते हैं मेरे बच्चे। हाँ यार, अच्छा अभी एक कुछ और भी बचा हुआ था नॉमेनक्लेचर में, ठीक है जी सर, सुनिए सुनिए सुनिए, मैं आपको बताता हूँ पहले मैंने ये क्या लिखा है, क्यों लिखा है, पहले वो बताता हूँ, फिर ये क्या लिखा है बताते हैं। जैसे ये देखिए, इस तरह के जब भी आपको एग्जाम्पल्स आएंगे, सर क्या स्पेशल है इन एग्जाम्पल्स में, यहां पर क्या है, कॉर्ड, ये जो पहले लिखा हुआ है ये, ये भी कोऑर्डिनेशन स्फीयर में है और ये भी कोऑर्डिनेशन स्फीयर में, ठीक है सर। फिर प्रॉब्लम क्या है, लिखो इनका नाम, पहले इसका नाम लिख लो, पहले कैटायन है फिर एनायन है, पहले इसका नाम लिखो फिर इसका नाम लिखो, लिख लेते हैं, ठीक है। ध्यान से सुनिए, इसमें ligand, ligand, central metal atom, पहले लाइगेंड्स लिखे जाएंगे अल्फाबेटिकल ऑर्डर में। टेट्रा अमीन, ये एन एच थ्री फोर भी वैसे ऐसे लिखा होना चाहिए था, बट चलो कोई बात नहीं, उससे हमें तो क्वेश्चन दिया ना, बट फिर भी मैंने सही कर लिया। टेट्रा अमीन डाई क्लोराइडो, प्लैटिनम लिख लिया सर। ऑक्सीडेशन स्टेट बात करते हैं, उसी के लिए वो पिछले वाला पेज है, ठीक है। और ये लिख लिया, अब इसका नाम लिखो, इसमें भी पहले लाइगेंड्स फिर सेंट्रल मेटल एटम, टेट्रा क्लोराइडो, और टेट्रा क्लोराइडो के बाद स्पेस नहीं है मेरे पास तो मैं यहां पे लिख रहा हूं, आपको तो उसके आगे लिखना है बट मेरे पास स्पेस नहीं है तो मैं नीचे लिख रहा हूं प्लेटिनम या प्लेटिनेट। अरे सर बता तो दिया कितनी बार, ये कैटायन है, ये एनायन है। कैटायन वाले का तो प्लेटिनम ही लिखूंगा, जब भी कोऑर्डिनेशन स्फीयर एनायनिक होगा तो उसके नाम के आगे क्या आ जाएगा, प्लेटिनेट। मतलब समझ आ गया आपको, पहले वाले को प्लेटिनम क्यों लिखा है, दूसरे वाले को प्लेटिनेट क्यों लिखा है, ये कोऑर्डिनेशन स्फीयर कैटायनिक है तो ये कोऑर्डिनेशन स्फीयर कैटायनिक है तो ऑब्वियसली इसका नाम प्लेटिनम आएगा। ये कोऑर्डिनेशन स्फीयर एनायनिक है तो इसका नाम प्लेटिनेट आएगा। आपको कैसे पता, पहला कैटायन होता है फिर बाद वाला क्या होता है, एनायन होता है, ठीक। इसका अभी ऑक्सीडेशन नंबर, इसी ऑक्सीडेशन नंबर को फाइंड आउट करने के लिए, ठीक है, हमने पीछे मोस्ट कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट्स लिखी हुई हैं कुछ मेटल्स की, ये आपको पता होनी चाहिए, ठीक। निकल, पैलेडियम या प्लेटिनम किसमें पाए जाते हैं, प्लस टू या प्लस फोर में। कॉपर और सिल्वर या वन में या टू में, कॉपर प्लस वन में, प्लस टू में भी, सिल्वर प्लस वन में भी, प्लस टू में भी, सबकी, ठीक है। लेड और टिन प्लस टू में, प्लस फोर में, हालांकि लेड की प्लस फोर बहुत ज्यादा अनस्टेबल होती है, बट चलो। कोबाल्ट और आयरन की मोस्ट कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट है plus two plus three. Cobalt plus two में पाया जाता है, प्लस थ्री में पाया जाता है, आयरन प्लस टू में पाया जाता है, प्लस थ्री में पाया जाता है। गोल्ड की प्लस वन प्लस थ्री, क्रोमियम की मोस्ट कॉमन जो है वो प्लस थ्री है। आपको ये मोस्ट कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट याद होनी ही चाहिए, अदरवाइज आप इन क्वेश्चंस को नहीं कर पाएंगे, ठीक है। सर कैसे, क्या प्रॉब्लम आएगी, ध्यान से सुनो समझो। मैं इसको थोड़ा नीचे लिख देता हूं क्योंकि मेरे पास स्पेस नहीं है ऊपर समझाने के लिए, इसी को नीचे लिख रहा हूं मेरे बच्चे। कैसे बताऊं, चलिए ऑक्सीडेशन स्टेट फाइंड आउट करना है बेटा। इसका एक्स मान सकता हूं, हाँ सर मान लो। इसका जीरो, फोर इंटू जीरो पता ही है न्यूट्रल है, माइनस टू, एक्स मान सकता हूं, मान लो माइनस टू, सॉरी माइनस फोर, समझ आ गया माइनस फोर क्यों, क्योंकि एक क्लोरीन का माइनस वन, फोर क्लोरीन का minus four is equal to zero. आपका मन कर रहा है तो इसको वाई भी बोल लो, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। क्या एक्स प्लस वाई सिक्स के बराबर आ गया? यस सर, सिक्स के बराबर आ गया। सर ये भी प्लेटिनम है, ये भी प्लेटिनम है, तो प्लेटिनम की मोस्ट कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है? Plus two plus four. Total दोनों का मिला के छह आना है, टोटल दोनों का मिला के छह आना है, तो सिक्स कैसे आएगा?
या तो ये वाली टू होगी, ये वाली फोर होगी, तब आ सकता है सिक्स, या ये वाली फोर होगी, ये वाली टू होगी, तब आ सकता है सिक्स। ये तो नहीं हो सकता ये भी टू हो ये भी टू हो, अगर ये टू होती ये टू होती तो एक्स प्लस वाई फोर आता, वो पॉसिबल नहीं है। ये तो नहीं हो सकता यहां पर ये भी फोर आए ये भी फोर आए, सर ये भी फोर होती ये भी फोर होती तो टोटल एट आती, यहां पर तो एक्स प्लस वाई कितना आ रहा है सिक्स आ रहा है, तो ये भी पॉसिबल नहीं है। ये बात तो पक्की हो गई, either this two this is four, either this is four this is two. चलो सर यहां तक तो प्रॉब्लम हमारी क्या हो गई, सॉल्व, एग्री। क्या ये पता है, लास्ट लाइन सुनो, लास्ट लाइन सुनो, क्या ये आपको पता है कि ये कैटायन है और ये एनायन है? यस सर, यानी कि इसके ऊपर टोटल चार्ज पॉजिटिव आना चाहिए, इसके ऊपर टोटल चार्ज नेगेटिव आना चाहिए। बस हो गया क्वेश्चन सॉल्व। फिर लो रखो। मैंने मैंने गलती से, है ना, मिस्टेक हो गई मेरे से, है ना, इंसान गलतियों का पुतला है, ठीक है। मान लो मैंने गलती से इसको प्लस टू मान लिया, ये प्लस टू, इस पे टोटल चार्ज जीरो, इस पे टोटल चार्ज माइनस टू, एक क्लोरीन पे माइनस वन, दो क्लोरीन पे माइनस टू, क्या plus two minus two zero होता है, यानी कि इसके ऊपर टोटल चार्ज कितना आया जीरो। अरे सर ये तो हो नहीं सकता, अभी अभी आपने बताया था ये कैटायन है, इसके ऊपर टोटल चार्ज जो भी आना है वो क्या आना है पॉजिटिव। तो इसका आना सर ये आपने ना गलती कर दी, मैं ट्राई करके देखता हूं दोबारा। Plus four, this is plus four, zero minus two, plus four minus two, कितना आ गया प्लस टू। तो इसके ऊपर क्या टोटल चार्ज पॉजिटिव आ रहा है? बिल्कुल आ रहा है जी। प्लस फोर माइनस टू कितना होता है? दैट इज प्लस टू होता है, तो इसके ऊपर पॉजिटिव आ रहा है, तो इसका मतलब ये हो सकता है। अब इसके बारे में बात करते हैं, इस पे टोटल चार्ज नेगेटिव आना चाहिए, ये प्लस फोर रखा है तो इसको प्लस टू रखना पड़ेगा क्योंकि टोटल सिक्स है। प्लस टू, सी एल के ऊपर माइनस वन, एक सी एल के ऊपर माइनस वन, फोर सी एल के ऊपर minus four, plus two minus four कितना आ गया माइनस टू। तो वाकई इसके ऊपर भी एनायन आ रहा है, यस। तो साफ पता चल गया मेरे बच्चे, पहले वाला प्लस फोर है, दूसरे वाला प्लस टू है, ठीक। पता चला, ये तो पता है ना दोनों तीन तीन नहीं हो सकते, ये भी पता है ना दोनों चार चार नहीं हो सकते, ये भी पता है ना दोनों दो दो नहीं हो सकते, ठीक है। तो यहाँ एक ने प्लस फोर आना था, एक ने माइनस टू आना, प्लस टू आना था, तो वो मैंने दोनों ऑप्शन रख के आपके सामने आंसर निकाल दिया। सर एक और क्वेश्चन करा दो फिर ज्यादा मजा आ जाएगा। लो भाई एक और क्वेश्चन कर लो। ये, ये भी कोबाल्ट है, ये भी कोबाल्ट है, हालांकि मैंने एक और भी लिखा हुआ है, क्वेश्चन ही क्वेश्चन लिखे हुए हैं ताकि आपका कंफर्टेबल जोन बना रहे, ठीक है। वापिस आ रहे हैं, पहले इसका नाम लिख लेते हैं यार, नाम जल्दी जल्दी लिख लेते हैं क्योंकि ऑक्सीडेशन स्टेट में ही हमारे प्रॉब्लम आनी है। हेक्सा अमीन कोबाल्ट, ऑक्सीडेशन स्टेट लिखना है यहां पर, अमीन पेंटानाइट्रो फिर कोबाल्टेट। पता है ना पहले वाले को कोबाल्ट क्यों लिखा है और इसको कोबाल्टेट क्यों लिखा है? यस सर पता है। ये कैटायनिक है, ये एनायनिक है। पहले वाला कैटायन होता है, दूसरे वाला एनायन होता है। टोटल ऑक्सीडेशन नंबर देखो जरा, X zero Y zero minus five, एक NO2 पे माइनस वन, फाइव NO2 पे माइनस फाइव, क्या x प्लस वाई फाइव आ गया? यस। अब चेक करते हैं इनकी मोस्ट कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट कोबाल्ट की, ये रही, या तो प्लस टू या प्लस थ्री। इतनी बात पता चल गई, इतनी बात कहां गया, कहां गया, ये रहा। इतनी बात पता चल गई कि टोटल फाइव आना है और प्लस टू प्लस थ्री आना है, यानी कि या ये प्लस टू, ये प्लस थ्री, या ये प्लस थ्री और ये प्लस टू। ठीक, जहां पर भी पाई एसिड लाइगेंड लगा होगा, पाई एसिड लाइगेंड आज पढ़ा है हम लोगों ने, यस। क्या उसमें NO2 नेगेटिव पढ़ाया था? यस। ठीक है, उसमें हायर ऑक्सीडेशन स्टेट आएगी, उसमें हायर ऑक्सीडेशन स्टेट आएगी, यानी कि यहां पर कितना आ जाएगा सर, ये थ्री आ जाएगी, यहां पर थ्री आ जाएगी, यहां पर टू आ जाएगी। सर पिछले वाले तरीके से करके दिखाओ ना, पिछले वाले तरीके से करके दिखाओ, बिल्कुल कर लेते हैं। अगर मैं यहां पे प्लस टू रखूं, इस पे जीरो, क्या इस पे टोटल पे पॉजिटिव आ गया? आ गया सर। इस पे प्लस थ्री रखूं, इस पे जीरो, इस पे minus five, plus three minus five, क्या इस पे टोटल भी माइनस टू आ गया? बिल्कुल सर आ गया। ठीक, तब भी ये बात करेक्ट हो रही है। बट सर आपको नहीं लग रहा कि आप ज्यादा सियाने बन रहे हो सर? अगर इस पे आप प्लस थ्री रखते, इस पे प्लस टू रखते, तब भी बात ये कैटायन रहता, ये एनायन रहता। तभी तो बताया कि जो ज्यादा पाई एसिड लाइगेंड वाले के साथ जुड़ा हुआ है उसके साथ हायर होगा, उसके साथ हायर होगा। ठीक है, एक और एग्जांपल करके देख लेते हैं भाई, नाम तो लिख लेते हैं क्योंकि नाम लिखने में कोई प्रॉब्लम है नहीं, ऑक्सीडेशन स्टेट में प्रॉब्लम है। Tetra amine silver oxidation state लिखेंगे, फिर tetra cyano aurate oxidation state लिखेंगे। अभी बेटा ऑक्सीडेशन स्टेट ये देखो जरा, इसका x मान लेते हैं, ये जीरो पता है ना, y मान लेते हैं, माइनस फोर, एक सी एन पे माइनस वन होता है, क्या x प्लस वाई फोर आ गया? यस सर फोर आ गया। X प्लस वाई कितना आ गया? फोर आ गया। चलो ये बात भी क्लियर हो गई। अब सिल्वर और गोल्ड की ऑक्सीडेशन स्टेट देखो, मोस्ट कॉमन। सिल्वर की कहां लिखी है ये रही, या तो वन और टू और गोल्ड की वन और थ्री। साफ पता चल रहा है या तो सिल्वर टू होगा, गोल्ड वन होगा, टू प्लस वन थ्री, नहीं फोर आना है वहां पे, वहां पे फोर आना है मेरे बच्चे मेरे ख्याल से, हाँ फोर है, फोर फोर फोर, ठीक है। तो पीछे चलता हूं, Either this is three, this is one, और कोई ऑप्शन हो सकता है? और कोई ऑप्शन नहीं हो सकता यार, ये तो बात यहीं पे खत्म हो गई। गोल्ड को मजबूरी में क्या होना पड़ेगा? थ्री, सिल्वर को मजबूरी में क्या होना पड़ेगा? वन, तभी टोटल फोर आएगा। नहीं सर सिल्वर को टू मान लो, इसको थ्री मान लो, अरे भाई टोटल फाइव हो गया, वहां पर तो टोटल फोर आना है। इसको टू मान लो, इसको वन मान लो, सब टोटल थ्री हो गया। लो भाई ये तो यहीं से आंसर आ गया, कुछ सोचना ही नहीं पड़ा कैटायन एनायन। सिल्वर वन और ये गोल्ड थ्री। अगर सोचना पड़ता, पता है ना, इस पे कैटायन, इस पे एनायन, अभी भी चेक करके देख लो, कैटायन एनायन अभी भी फॉलो हो रहा है। प्लस वन, इस पे जीरो, क्या टोटल पे प्लस वन आ गया? एजी पे प्लस वन, एनएच थ्री पे जीरो, टोटल पे प्लस वन आ गया। यस। गोल्ड में बात कर लो, प्लस थ्री, सी एन पर माइनस वन, फोर पे कितना हो जाएगा? Minus four, plus three minus four, क्या माइनस वन आ गया? वाकई इस पे प्लस कैटायन आ रहा है, इस पे एनायन आ रहा है। आई थिंक ये भी क्लियर हो गया। चलिए बेटा आगे बढ़ते हैं। The name of the complex ion, ठीक है, जब भी आयन होता है ना, ये देखो आयन है ना, तो एंड में आयन ऐड कर देते हैं, एंड में आयन ऐड कर देते हैं। चलिए टू थाउजेंड फिफ्टीन में आया था, क्या नाम होगा इसका? छह साइनाइड है ना, तो सिक्स यानी कि हेक्सा साइनाइडो, हेक्सा साइनाइडो, ठीक है। तो सर हेक्सा साइनाइडो ये तो नहीं हो सकता, ट्राई साइनो ये नहीं हो सकता। सर यहां पर भी हेक्सा साइनाइडो है, यहां पर हेक्सा साइनो है, दोनों ही बातें करेक्ट है, चलेगा। क्या उसके बाद एफ ई आयरन लिखा जाना है कि फेरेट लिखा जाना है? सर कोऑर्डिनेशन स्फीयर के ऊपर नेगेटिव चार्ज है यानी कि एनायनिक है, तो फेरेट आएगा। लो भाई फेरेट, ऑक्सीडेशन स्टेट थ्री है, फाइंड आउट करके दिखाऊं, थ्री है। एक्स सी एन के ऊपर माइनस सिक्स माइनस थ्री, ये जितना चार्ज होता है ना वो इक्वल टू में रख देते हैं। क्या एक्स प्लस थ्री आ गया? तो भाई आगे बढ़ते, how to write the formula. अभी तक पता क्या था, आ, नेम गिवन था, सॉरी फॉर्मूला गिवन था, नेम लिखना था। अब की बार क्या है, नेम गिवन होगा, फॉर्मूला लिखना। बहुत सिंपल है जी। सबसे पहले लिखेंगे हम यहां पर कोऑर्डिनेशन स्फीयर के अंदर सेंट्रल मेटल एटम या आयन, ठीक। फिर उसके बाद क्या लिखेंगे, लाइगेंड्स इन अल्फाबेटिकल ऑर्डर। फिर, फिर क्या लिखेंगे, spectator ion. Sir spectator ion तो कोऑर्डिनेशन स्फीयर के बाहर होते हैं। हाँ बेटा बाहर ही लिखें, या तो इधर या इधर। सर हमें कैसे पता चलेगा कि कोऑर्डिनेशन स्फीयर में तो आपने बता दिया कि पहले सेंट्रल मेटल एटम लिखना, फिर लाइगेंड लिखना अल्फाबेटिकल ऑर्डर में, समझ गए, ठीक है। स्पेक्टेटर आयन इधर आना है कि इधर आना है? भाई अगर कैटायनिक होगा तो इधर आएगा, अगर एनायनिक होगा तो इधर आएगा। इसको करने में इसके क्वेश्चन में सिर्फ एक प्रॉब्लम आएगी, मैं आपको बता देता हूं वो प्रॉब्लम क्या आएगी, ठीक है, कि स्पेक्टेटर आयन के नंबर कितने हैं, स्पेक्टेटर आयन के नंबर कितने हैं। जैसे ये देखो यार, ये देखो, जैसे इसका नाम क्या लिखा हुआ है, सोडियम लिखा ना, डाई सोडियम नहीं लिखा ना, तो बस यही कि Na यहाँ पर प्लस वन है, आई मीन Na एक है, दो है, तीन है, चार है, यही प्रॉब्लम आएगी जो आपको आएगी, अदरवाइज कोई और प्रॉब्लम नहीं आएगी। सर इसके प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे करेंगे? With the help of central metal atoms oxidation number. Sir थोड़ा करके दिखाओ ना। बिल्कुल देखिए जरा प्लीज इधर, प्लीज इधर देखिए मेरे बच्चे, पोटेशियम हेक्सा साइनाइडो फेरेट टू, इसका फॉर्मूला लिखना है, राइट द फॉर्मूला। बिल्कुल लिखते हैं जी, हैव अ लुक। सबसे पहले क्या इतना तो पता चल गया कि ये कैटायन है, कैटायन पहले लिखा जाता है, एनायन बाद में लिखा जाता है। यस सर, तो के कोऑर्डिनेशन स्फीयर के क्या होगा बाहर। हेक्सासाइनाइडोफेरेट, ये लाइगेंड्स है, ये सेंट्रल मेटल एटम है, पहले कौन सा लिखा जाएगा, सेंट्रल मेटल एटम, एफ ही लिख दिया। फिर hexacyanido six C N. Now the problem is कि ये के कितने हैं, क्या ये एक है, ये दो है, ये तीन है, इसको फाइंड आउट कर लेते हैं। मैंने मान लिया इसको एक्स, क्या मान लिया इसे एक्स। एफ ई का ऑक्सीडेशन नंबर टू दे रखा है, प्लस टू। सी एन के ऊपर कितना होता है, माइनस वन। सिक्स सी एन के ऊपर कितना होगा, माइनस सिक्स। क्या x minus four is equal to zero आ गया, x is equal to plus four आ गया। प्लस फोर आने का मतलब है एक पोटेशियम पर प्लस वन होता है, तो बताओ कितने पोटेशियम पर प्लस फोर होगा? सर फोर पे। तो फॉर्मूला क्या हो गया, फॉर्मूला क्या हो गया, K four F E C N six. Sir एक और करके दिखाओ ना प्लीज। बिल्कुल, आपकी सेवा में सदैव तत्पर ना, ठीक है। तो देखिए जरा, hexa ammine cobalt three chloride, oxidation state के बाद लिखा है तो वो स्पेक्टेटर आयन है। लाइगेंड्स बाद में, सेंट्रल मेटल एटम पहले, पहले कोबाल्ट आ गया, hexaammine that is N H three six. अब बाहर आ जाएगा सीएल। प्रॉब्लम वही है कि सीएल कितने आएंगे, क्या ये एक है, दो है, तीन है, ठीक है भाई इसको एक्स मान लेते हैं। Cobalt oxidation state plus three, ammonia का आपको पता ही है जीरो होता है, इज इक्वल टू टोटल सबका चार्ज मिला के जीरो। क्या एक्स माइनस थ्री आ गया? Yes sir. X minus three कहने का मतलब है कितने सीएल होंगे यहाँ पे? सर तीन, एक सीएल पर माइनस वन होता है तो तीन पर कितने होंगे? माइनस थ्री। पता चल गया फॉर्मूला कैसे लिखेंगे, ठीक है। आइए कुछ क्वेश्चंस देखते हैं इसके ऊपर। आईयूपीएसी नेम बताना है इसका, ठीक है भाई।
प्लेटिनम के साथ तीन अमीन है, ब्रोमो है, नाइट्रो है और क्लोरो है। पहले कौन सा आएगा? ट्राई अमीन। ट्राई अमीन तो सब में ही आ रहा है। फिर ब्रोमो, ब्रोमो या ब्रोमाइडो, बात एक ही है। सर ब्रोमो यहां भी आ रहा है, ब्रोमो यहां पे भी आ रहा है, ये तो आ नहीं रहे। अल्फाबेटिकल ऑर्डर में लिखने हैं ना, तो ये दोनों तो आंसर हो नहीं सकते। यहाँ क्लोरो आ रहा है अमीन के बाद, ये नाइट्रो आ रहा है। पहले आना है अमीन, फिर ब्रोमो, फिर क्लोरो, फिर nitro. Amine, bromo, chloro, nitro, तो यही सही है। यहां पर तो पहले नाइट्रो लिखा हुआ है, फिर क्लोरो लिखा हुआ है, अल्फाबेटिकल ऑर्डर के अकॉर्डिंग नहीं है। फिर platinum four chloride, oxidation number भी फाइंड आउट करके देखो कि फोर ही आएगा। आंसर पहले ही आ चुका था ऑक्सीडेशन स्टेट से। पहले अमीन वाला लिखना था, फिर ब्रोमो, फिर क्लोरो और फिर नाइट्रो। अल्फाबेटिकल ऑर्डर में लिखे जाते हैं लाइगेंड्स। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आप करिए, ठीक है। हाँ, सम ऑफ द, ये आया A I P M T 2015, पिछले वाला कब आया था, ये भी किसी प्रीवियस ईयर का, बट नाम नहीं लिखा हुआ। चलो ये करते हैं। Sum of the coordination number and oxidation number of the metal M in the complex. ये कोई कॉम्प्लेक्स दे रखा है जहां पर ई एन का मतलब इथाइलिन डायमीन है। आराम से करते हैं, कोई जल्दी नहीं है। एम ई एन का whole twice C two O four bracket में और सी एल। बेटा जो ई एन होता है दैट इज इथाइलिन डायमीन, ये बाइडेंटेट लाइगेंड है। क्या है? बाइडेंटेट लाइगेंड, यानी कि ये कितनी बॉन्ड्स बनाता है? सर ये दो बॉन्ड्स बनाता है, ठीक। कितने हैं यहां पर इथाइलिन डायमीन? दो, तो कितनी बॉन्ड्स बनाएगा? चार। कितनी बॉन्ड्स बनाएगा? चार। एग्रीड? Yes sir, agreed. ये कितनी बॉन्ड्स बनाएगा? चार, ठीक। बात करते हैं ऑक्सालेट आयन की, सी टू ओ फोर होता है ऑक्सालेट आयन, ये भी बाइडेंटेट लाइगेंड है, तो ये कितनी बॉन्ड्स बनाएगा? दो। ये कितनी बॉन्ड्स बना रहा था? चार, क्योंकि दो बाइडेंटेट लाइगेंड थे। ये एक बाइडेंटेट लाइगेंड है, कितनी बनाएगा? दो। कितने हो गए? छह। तो कोऑर्डिनेशन नंबर तो कितना हो गया? सिक्स। एम का कोऑर्डिनेशन नंबर तो कितना हो गया? सिक्स। बट इसने कोऑर्डिनेशन नंबर और ऑक्सीडेशन नंबर का सम पूछा है। Coordination number plus oxidation number का क्या पूछा है मेरे बच्चे? सम पूछा है, ठीक। कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स आ गया, यस सर। निकालो बेटा इसका ऑक्सीडेशन नंबर, एक्स रख लें। इथाइलिन डायमीन न्यूट्रल होता है, आज लाइगेंड वाला चार्ट दिया है वो आपको याद करना ही पड़ेगा, ठीक है। C two O four oxalate ion पे माइनस टू होता है और एक ही ऑक्सालेट आयन है, और सी एल इस पे भी माइनस वन होता है, इज इक्वल टू जीरो। इसका मतलब एक्स कितना आ गया? Plus three, six plus three is equal to कितना आ जाएगा? नाइन। क्या नाइन ऑप्शन दे रखी है कोई? Yes, that is option number C. आगे बढ़ते हैं बेटा, नेक्स्ट टॉपिक जो है हमारा वो क्या है? वर्नर्स कोऑर्डिनेशन थ्योरी। सबसे पहले Coordination Compounds पे नाम काम इन्होंने ही किया था, वर्नर ने। वर्नर ने अपने टाइम पर जो भी Coordination compound पे काम किया था उसका कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स था। मैं फिर रिपीट कर देता हूं, ये काम आएगा आज हमारे काम क्वेश्चंस में। वर्नर ने जिनके ऊपर काम किया था वो कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स वाले ही थे। वैसे तो कोऑर्डिनेशन नंबर फाइव वाले भी होते हैं, फोर वाले भी होते हैं, सेवन वाले भी होते हैं, एट वाले भी होते हैं। हमारे सिलेबस में फोर वाले हैं, सिक्स वाले हैं, बट वर्नर ने जिन पे काम किया था उन सबका कोऑर्डिनेशन नंबर कितना था? सिक्स। ठीक, वर्नर ने आगे क्या बोला था? सेंट्रल मेटल एटम के, ठीक है, मैं एक चार्ट की फॉर्म में इन सबको लिख देता हूं, ये भी लिखे हुए हैं, चार्ट की फॉर्म में भी लिख देता हूं ताकि आपको आसानी हो जाए। मैं समझा देता हूं वर्नर्स कोऑर्डिनेशन थ्योरी। वर्नर ने क्या बोला था कि सेंट्रल मेटल एटम की दो टाइप की वैलेंसीज होंगी। ये पिछले पेज में भी सारी चीजें यही लिखी हुई है, बट मैं समझाने के लिए दोबारा लिख देता हूं ताकि आपको थोड़ा क्लैरिटी हो जाए बच्चा। टू टाइप्स ऑफ वैलेंसीज होती हैं। एक का नाम है प्राइमरी वैलेंसी, दूसरे का नाम है सेकेंडरी वैलेंसी। एक का नाम क्या है? प्राइमरी वैलेंसी, दूसरे का नाम क्या है? सेकेंडरी वैलेंसी। ठीक है सर, प्राइमरी वैलेंसी किसे बोलते हैं? प्राइमरी वैलेंसी बोलते हैं हम आज की डेट में, आज की डेट में देखो उसने तो, मैं रिपीट कर देता हूं, वर्नर ने बोला था सेंट्रल मेटल एटम की दो तरह की वैलेंसीज होती हैं, एक प्राइमरी वैलेंसी और एक सेकेंडरी वैलेंसी। आज की डेट में हम प्राइमरी वैलेंसी किसे बोलते हैं? आज की डेट में हम प्राइमरी वैलेंसी बोलते हैं ऑक्सीडेशन नंबर को। और सेकेंडरी वैलेंसी किसे बोलते हैं आज की डेट में हम लोग, जिसको वो सेकेंडरी वैलेंसी बोलता था, हम आज की डेट में उसे बोलते हैं कोऑर्डिनेशन नंबर को। Primary valencies are satisfied by negatively charged ions. Sir positively charge क्यों नहीं? भाई जिसपे उसने काम किया था, वर्नर ने जिसपे काम किया था, वो सारे जो आयंस थे वो नेगेटिवली चार्ज थे। उसने एनायंस पे काम किया था, उसने कैटायन पे काम नहीं किया था। ऐसा नहीं है कि ऑक्सीडेशन नंबर को कोई कैटायन नहीं चेंज कर सकता, कर सकता है भाई, ठीक है, बट वर्नर ने जिनके साथ काम किया था वो सारे एनायन थे। क्यों? तो मैं तो वर्नर की थ्योरी बता रहा हूं, तो ऑब्वियसली मैं नेगेटिवली चार्ज एनायंस बोलूंगा। कोऑर्डिनेशन नंबर, यानी कि जिन्होंने कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाई होगी। कोऑर्डिनेट बॉन्ड किसने बनाई होती है? सर लाइगेंड ने बनाई होती है। लाइगेंड पे ऊपर कौन सा चार्ज होता है? सर लाइगेंड आज आपने पढ़ाया न्यूट्रल भी होते हैं, एग्रीड, नेगेटिवली चार्ज भी होते हैं, एग्रीड, सर पॉजिटिवली चार्ज भी होते हैं, बिल्कुल होते हैं, बट मैं नहीं लिखूंगा उन्हें। सर क्यों नहीं लिखूंगा? वर्नर ने काम जो किया था वो अगर कोई आयन पे काम किया था तो वो नेगेटिवली चार्ज था, न्यूट्रल तो हो ही सकते हैं, कोई बात नहीं। अगर किसी आयन पे काम किया था तो वो नेगेटिव ही था। मैं उसका प्रूफ भी करके दिखाऊंगा अभी थोड़ी देर बाद, ठीक है। ये आयोनाइजेबल होते हैं, आयोनाइजेबल मतलब पानी में डालोगे प्राइमरी वैलेंसी अलग हो जाएगी। ये नॉन आयोनाइजेबल होते हैं, पानी में डालोगे अलग नहीं होगा, ठीक है। As it is coordinate bond बना रखी है सेंट्रल मेटल एटम के साथ, उसके साथ जुड़ा ही रहेगा, ठीक। और देखो इसकी पोजीशन फिक्स्ड नहीं होती, इनकी पोजीशन फिक्स्ड होती है। बेटा जो जो ये पिछले पेज पे लिखा हुआ था ना, ये जो सारा लिखा हुआ था, इसी को हमने आगे वाले पेज पे वो शॉर्ट फॉर्म में लिख दिया ताकि आपको प्रॉब्लम ना हो। चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले स्टार्ट करना हमें यही इसी कंपाउंड पे सबसे पहले वर्नर ने काम किया था, हम भी उसी से समझाना शुरू कर रहे हैं, ठीक है। याद रखना प्राइमरी वैलेंसी आयोनाइजेबल होती है, पानी में डालने पर वो आयन अलग हो जाएगा, ठीक है। एक बीकर लिया, उसके अंदर ये डाल दिया कोबाल्ट NH36Cl3, ठीक है, पानी है, पानी के अंदर डाल दिया, इसको मिक्स कर दिया, हो गया मिक्स। इसमें हमने ऐड किया एक्सेस में, बहुत ज्यादा क्वांटिटी में हमने ऐड किया AgNO3। Werner ने ऐसा ऑब्जर्व किया कि अगर ये आपने एक मॉलिक्यूल डाला था और ये एक्सेस में ऐड किया, इसको एक मॉलिक्यूल कह सकते हो, एक मोल कह सकते हो, ये मोल तो ये भी मोल, ये मॉलिक्यूल तो ये भी मॉलिक्यूल, मतलब कि वो आपकी मन मर्जी के ऊपर डिपेंड करता है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, ठीक है। मैं मोल बोल देता हूं। इसका वन मोल वाटर में डाला, उसमें एक्सेस ऑफ AgNO3 ऊपर से डाल दिया। वर्नर ने ये ऑब्जर्व किया कि थ्री मोल्स AgCl के प्रेसिपिटेट हो गए।
यानी कि जो क्लोराइड आयन थे वो थ्री, थ्री एजी पॉजिटिव आयन के साथ मिलके उन्होंने थ्री एजीसीएल बना लिया। इसका मतलब क्लोराइड आयन पानी में डालने पर बाहर निकल गए। बेटा बाहर निकले होंगे तभी तो एजी पॉजिटिव आयन के साथ जुड़े होंगे, तभी तो एजीसीएल बना होगा। इसका मतलब इसकी स्ट्रक्चर जो होगी क्या वो ऐसी ही होगी? तीनों के तीनों सीएल बाहर। समझ आया तीनों के तीनों सीएल बाहर क्यों बनाया मैंने? क्योंकि एक्सेस ऑफ AgNO3 डालने पर 3 मोल्स ऑफ AgCl प्रेसिपिटेट हो गए। इसका मतलब तीनों क्लोराइड Ag पॉजिटिव आयन के साथ रिएक्ट कर गए। तीनों क्लोराइड Ag पॉजिटिव आयन के साथ तभी रिएक्ट करेंगे अगर वो कोऑर्डिनेशन स्फीयर के क्या होंगे, बाहर। सर अंदर होते तो, अरे अंदर होते तो वो लाइगेंड कितना काम करते। कोऑर्डिनेशन, आज coordination compound की डेफिनेशन ही यही थी, जो बाहर होता है कोऑर्डिनेशन स्फीयर के वो पानी में जाके आयोनाइज हो जाता है, जो अंदर होता है उसने कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाई होती है वो आयोनाइज नहीं होता। क्या स्ट्रक्चर ऐसी ही हो जाएगी? कोबाल्ट NH3 6 स्ट्रक्चर बोल दिया, फॉर्मूला बोलना था, क्या फॉर्मूला यही हो जाएगा? यस सर, ठीक है, ये बात भी क्लियर हो गई। सर इसमें प्राइमरी वैलेंसी और सेकेंडरी वैलेंसी काउंट करो, ये तो पता है ना, सेंट्रल मेटल एटम है। यस सर, मैं और भी एग्जांपल कराऊंगा इसकी, टेंशन मत लेना, एग्जांपल भी क्वेश्चंस भी, क्वेश्चन भी आए हुए हैं पेपर में। क्या ये तीन सीएल आपको नजर आ रहे हैं? यस। क्या सीएल के ऊपर नेगेटिव चार्ज है? यस। जब भी ऑक्सी प्राइमरी वैलेंसी किसे बोलते हैं? नेगेटिवली चार्ज्ड आयन को। इसका मतलब ये जो, ओए क्या हो रहा है ये, ये जो तीनों सीएल हैं ये नेगेटिवली चार्ज्ड है। यस सर, तो ये प्राइमरी वैलेंसी तो है, चलो मान गए, ये बात एग्री कर गए। क्या ये सेकेंडरी वैलेंसी है? सेकेंडरी वैलेंसी वो होते हैं, सेकेंडरी वैलेंसी वो होते हैं जो कि कोऑर्डिनेशन नंबर की तरह काम करते हैं, जो लाइगेंड्स होते हैं, जो लाइगेंड्स होते हैं जिन्होंने सेंट्रल मेटल एटम के साथ कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाई होती है। कोऑर्डिनेशन नंबर उन्हीं से तो पता चलता है जिन्होंने सेंट्रल मेटल एटम के साथ कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाई होती है। क्या ये सीएल ने कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना रखी है सीओ के साथ? अरे नहीं सर, ये तो कोऑर्डिनेशन स्फीयर के बाहर है, तो इसका मतलब ये सेकेंडरी वैलेंसी तो नहीं है। चलो अब बात करते हैं इन सिक्स अमोनिया की। क्या ये प्राइमरी वैलेंसी है कि नहीं? प्राइमरी वैलेंसी कौन थे? जो नेगेटिवली चार्ज होते हैं। क्या NH3 नेगेटिवली चार्ज होता है? नहीं सर, न्यूट्रल होता है, तो ये प्राइमरी वैलेंसी तो नहीं है। क्या ये सेकेंडरी वैलेंसी है? हाँ सर, ये सेकेंडरी वैलेंसी है। क्या इन्होंने कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना रखी है सेंट्रल मेटल एटम के साथ? यस। तो ये छह की छह क्या है? सेकेंडरी वैलेंसी। तो सेकेंडरी वैलेंसी कितनी आ गई? 6। प्राइमरी वैलेंसी कितनी आ गई? 3। क्या ये क्लियर है? एक और एग्जांपल करते हैं आपके कॉन्फिडेंस को बूस्ट अप करने के लिए।
ये देखिए, सॉरी इसको लिखना ही ऐसा नहीं था, ऐसा लिखना था, C O N H three six C L three, फिर वही इसका एक मोल यहां पानी में डाल दिया, उसमें एक्सेस ऑफ AgNO3 डाला, और अब की बार देखा कि टू मोल्स AgCl के प्रेसिपिटेट हो रहे हैं। हम्म, टू मोल्स AgCl के प्रेसिपिटेट होने का मतलब पता क्या है कि जो तीन Cl है यहां पे, उनमें से दो Cl क्या होंगे बाहर, पता है ना, ये तो बात पता चल गई पिछले वाले में तीन मोल AgCl के प्रेसिपिटेट हो रहे थे, इसका मतलब तीनों Cl बाहर थे, यहां पर दो मोल AgCl के प्रेसिपिटेट हो रहे हैं, इसका मतलब दो Cl कहां होंगे बाहर। चलो ये बात तो क्लियर हो गई सर, इसमें हमें कोई भी परेशानी नहीं है। एग्रीड सर। आगे बताइए सर, एक Cl कहां होगा? अंदर होगा, कोबाल्ट, ये रहा वो Cl, ठीक। सर अमोनिया कितने होंगे अंदर? अमोनिया होंगे अंदर पांच। अरे सर छह थे अमोनिया, पांच कैसे हो गए? क्या ये एक कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना चुका है? यस। टोटल कोऑर्डिनेट बॉन्ड्स कितनी बननी है? मैंने यहां पर लिखा नहीं लिखा, हाँ लिखा यार, ये लिखा, ये देखो टोटल कोऑर्डिनेशन नंबर कितना आना है? सिक्स। एक Cl अंदर आ चुका, एक कोऑर्डिनेशन नंबर तो आ चुका, तो अमोनिया कितने आएंगे? पांच। अरे टोटल सिक्स बननी है ना कोऑर्डिनेट बॉन्ड, एक Cl बना चुका तो अमोनिया कितने आएंगे? पांच। मेरे ख्याल से ये बात क्लियर हो गई है जी। अरे सर एक अमोनिया कहां गया? अरे उसे बाहर लिखो, जहां मर्जी लिखो, बाहर में जाए, अंदर तो नहीं हो सकता वो। क्यों? अंदर कोऑर्डिनेट बॉन्ड्स कितनी बननी थी? सिक्स, एक Cl ने बना ली, बाकी अमोनिया कितनी बनाएगा? पांच। चलो सर इस अमोनिया को यहां लिख लें, कोई फायदा है इसका, है कि नहीं? दो मिनट में बात कर लेते हैं। देखिए प्लीज, क्या ये दोनों Cl प्राइमरी वैलेंसी है? यस, नेगेटिवली चार्ज आयन है तो प्राइमरी वैलेंसी तो है। क्या ये दोनों Cl सेकेंडरी वैलेंसी है? नहीं सर, कोऑर्डिनेशन स्फीयर के बाहर है, कोऑर्डिनेट बॉन्ड नहीं बना रखी, जो लाइगेंड्स होते हैं वो होती है सेकेंडरी वैलेंसी, तो ये सेकेंडरी वैलेंसी तो नहीं, ठीक है। इस अमोनिया के बारे में बात करते हैं, क्या ये प्राइमरी वैलेंसी है? अरे सर नहीं, न्यूट्रल है, नेगेटिवली चार्ज होती है प्राइमरी वैलेंसी, तो ये प्राइमरी वैलेंसी तो नहीं है। क्या ये सेकेंडरी वैलेंसी है? नहीं सर, इसने कोऑर्डिनेट बॉन्ड भी नहीं बना रखी, तो इसको भाड़ में जाने दो, है ना, ठीक है। ये वैसे भाड़ में जाना हो, ये होता कहाँ है भाड़, पता नहीं है ना, सब लोग कहते हैं कि भाड़ में जाओ, ठीक है, बट जाए कहाँ यही नहीं पता चला। अगर होता तो मैं एक आध बार चक्कर तो लगा के आ ही जाता, ठीक है, और आप लोग तो मेरे को मेरे को लग रहा है वहीं पे रह रहे होते, ठीक है। वापिस आ रहे हैं ये टॉपिक की तरफ, ठीक है। अब इस Cl के बारे में बात करते हैं, क्या ये Cl प्राइमरी वैलेंसी है, नेगेटिवली चार्ज है? Yes sir.
क्या ये सेकेंडरी वैलेंसी है? हाँ सर, इसने कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना रखी है, तो ये सेकेंडरी वैलेंसी भी है मेरे बच्चे। अब इसके बारे में बात करते हैं। अमोनिया कितने हैं? पांच, ठीक है। तो ये कैसे काम करेगा? सेकेंडरी वैलेंसी तो है, क्या ये प्राइमरी वैलेंसी भी है? नहीं सर, ये न्यूट्रल है, नेगेटिवली चार्ज होते हैं प्राइमरी वैलेंसी। तो समझ आ गया मेरे ख्याल से कितनी प्राइमरी वैलेंसी है, कितनी सेकेंडरी वैलेंसी है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, एक और एग्जांपल कंसिडर करते हैं इसका। कोबाल्ट N H three six C L three, पानी में डाला, एक मोल एक्सेस A G N O three डाल दिया, एक ए जी सी एल प्रेसिपिटेट हो गया। इसका मतलब एक सी एल बाहर होगा, दो सी एल अंदर होंगे। अमोनिया कितने होंगे सर? टोटल कोऑर्डिनेट बॉन्ड बननी थी छह, कितनी सी एल ने बना ली है? दो। अमोनिया कितनी बनाएगा सर? चार। सर बाकी दो अमोनिया कहां गए? बाहर में, क्योंकि वो ना तो प्राइमरी वैलेंसी है ना वो सेकेंडरी वैलेंसी है। चलिए जी, चलिए चलिए चलिए, तो दिस इज प्राइमरी वैलेंसी। समझ आ चुका है ना प्राइमरी वैलेंसी कैसे? ये दो सीएल प्राइमरी वैलेंसी भी है, सेकेंडरी वैलेंसी भी है, और ये चार अमोनिया, ये सेकेंडरी वैलेंसी। एक और एग्जांपल, फिर previous year के क्वेश्चंस की तरफ मूव करते हैं। कोबाल्ट N H three six C L three, पानी में डालो, एक्सेस ऑफ A G N O three, कोई भी ए जी सी एल प्रेसिपिटेट नहीं हुआ। इसका मतलब कोई भी सी एल बाहर नहीं है, तीनों सी एल कहां हैं? अंदर। अमोनिया कितने सर? टोटल छह बनने थे, तीन यहां आ गए तो तीन ही होंगे। अमोनिया कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स बनना था, तीन तो इसके कारण आ गया, तीन इसके कारण। क्या ये पता है? ये प्राइमरी वैलेंसी भी है एंड सेकेंडरी वैलेंसी भी है, और ये, ये सिर्फ और सिर्फ सेकेंडरी वैलेंसी है। चलिए जी आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब इनके ऊपर करते हैं कुछ क्वेश्चंस जो previous year में आए हुए हैं। अरे नहीं नहीं नहीं, पहले एक, एक दो चीजें बतानी थी वो बता देते हैं, ठीक है। वैसे बता ही रखी है बट स्टिल एक बार बात करने में क्या जाता है। लिखा हुआ है experimental evidence of Werner's theory, precipitation of primary valency on the addition of suitable reagent. अब इतनी देर से यही तो पढ़ा रहे हैं यार। जो भी प्राइमरी वैलेंसी होती है, जैसे यहां पर प्राइमरी वैलेंसी कितनी है, एक, रिएजेंट डालने पर क्या वो प्रेसिपिटेट हो गया? हाँ प्रेसिपिटेट हो गया, ये तो बता ही रखा है, तो I am not gonna explain it again. चार बार बता रखा है, एक बार क्या।
दूसरी बात, हाँ ये बात थोड़ा करने वाली है, electrical conductance of complex is directly proportional to number of ions. पानी में डालने पर जितने ज्यादा आयंस बनेंगे इलेक्ट्रिकल कंडक्टेंस भी उतनी ज्यादा होगी। सर क्या कहना चाहते हो, एक बार एग्जांपल लेते हैं, ज्यादा अच्छे तरीके से समझ आ पाएगा। मान लीजिए कोई ऐसा कॉम्प्लेक्स है, इसको पानी में डाला, सर ये स्पेक्टेटर आयन अलग हो जाता है, बाकी एज इट इज रहता है। ठीक है बेटा, अगर आपने ये वाला आयन रखा होता, CO NH3 complex ये रखा होता, इसको वाटर में डालते तब क्या होता, स्पेक्टेटर आयन अलग हो जाएगा। क्या इसका एक मॉलिक्यूल डालने पर क्या टोटल थ्री आयंस बन रहे हैं? यस सर, इसका नाम बी रख दिया। इसका एक मॉलिक्यूल वाटर में डालने पर फोर आयंस बन रहे हैं, यस, वन इसका और थ्री इसका, तो ए जो है वो फोर आयंस दे रहा है वाटर में और ये थ्री आयंस दे रहा है वाटर में। जितने ज्यादा आयंस बनते हैं कंडक्टिविटी क्या होती है, उतनी ही ज्यादा। तो किसकी कंडक्टिविटी ज्यादा है सर? ए की ज्यादा है, बी की कम है, इधर से इधर आएंगे, इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी बढ़ती जाएगी। खत्म, टाटा बाय बाय। चलिए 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 आगे बढ़ते हैं। फिर क्वेश्चन करें, क्वेश्चन, चलो क्वेश्चन करते हैं। The correct order of stoichiometric of AgCl formed when AgNO3 in excess is treated with, इनके साथ, इनके साथ, इनके साथ, इनके साथ। चलो NEET 2017 में आया क्वेश्चन। सबसे पहले ये बताओ यार क्या होगा, CO तीन Cl कहाँ होंगे बाहर, क्योंकि बोला हुआ है छह अमोनिया जोड़ने हैं। लो भाई, तो बताओ इसके साथ AgNO3 डालने पर कितने मोल AgCl के प्रेसिपिटेट होंगे? सर तीन होंगे। इसके बारे में बात करो, लिखा हुआ है पांच अमोनिया है, एक Cl अंदर होगा, टोटल छह होने हैं अंदर, पता ना, पांच अमोनिया जुड़े हुए हैं तो Cl कितने होंगे अंदर, एक, और फिर बाकी Cl दो कहां पर होंगे बाहर। बताओ इसमें AgNO3 डालोगे तो कितने मोल्स AgCl के प्रेसिपिटेट होंगे, दो, वही वाले जो दो Cl बाहर है। इसके बारे में बात करो, CO चार अमोनिया, तो दो Cl अंदर, एक Cl बाहर। बताओ इसमें AgNO3 डालोगे तो कितने मोल AgCl के प्रेसिपिटेट होंगे? एक, तो यहाँ पर थ्री मोल, टू मोल्स AgCl के, यहाँ पर one mole, three two one, three two one, three two one, area option number C. ठीक है, NEET 2017 में आया है क्वेश्चन। आगे बढ़ते हैं मेरे बच्चे। An excess of AgNO3, excess of AgNO3 is added to 100 ml of क्या है वो 0.01 मोलर। पहली बात तो नंबर ऑफ मोल्स निकाल लो। सर नंबर ऑफ मोल्स का फॉर्मूला पता क्या होता है? Molarity into volume in litre. Molarity कितनी है? 0.01। वॉल्यूम लीटर में 100 ml है, लीटर में करने के लिए 1000 से डिवाइड कर दूंगा, आंसर आ जाएगा 0.001। ठीक है, ये मोल्स आ गए। किसके मोल्स आ गए ये? इसके, ये जो भी है ये dichloro tetra aqua chromium three chloride. Sir इसका फॉर्मूला तो बनाओ, chromium dichloro tetra aqua chromium three chloride. अब ये मत पूछना कि फॉर्मूला कैसे लिखा है, आपको नाम से फॉर्मूला लिखना अभी अभी सिखाया है। ठीक, आप बताइए कितने मोल AgCl के प्रेसिपिटेट होंगे? भाई इसके मोल्स हैं कितने? इसके मोल्स हैं कितने? पॉइंट जीरो जीरो वन। बताओ AgNO3 डालने पर क्या यही एक Cl है ना जो प्रेसिपिटेट होगा? यस सर। अगर इसका वन मोल होता तो ये वन मोल AgCl बनता। इसके मोल्स हैं कितने? पॉइंट जीरो जीरो वन। तो इसके भी कितने मोल्स बनेंगे? Point zero zero one. Clear है मेरे ख्याल से? इसका वन मोल होता तो वन मोल AgCl बनता, बट इसके मोल्स हैं कितने? पॉइंट जीरो जीरो वन, तो पॉइंट जीरो जीरो वन बनेंगे। That is option number D. NEET 2013 में आया है क्वेश्चन। आगे बढ़ते हैं बेटा। कोबाल्ट थ्री क्लोराइड, ठीक है, वो बहुत सारे कॉम्प्लेक्स बनाता है अमोनिया के साथ। आज हमने किए भी है बहुत सारे कॉम्प्लेक्स किए ना, सी ओ सी एल थ्री, कभी सिक्स अमोनिया, कभी फाइव अमोनिया, फोर थ्री, अभी किए, क्वेश्चन में भी किए, मैंने भी कराए। ठीक है, which of the following will not give test of chloride ion? कौन Cl नेगेटिव आयन प्रेसिपिटेट नहीं करेगा AgNO3 डालने पर? AgNO3 डालने पर कौन AgCl का प्रेसिपिटेट नहीं बनाएगा? ठीक है, कौन सा नहीं बनाएगा? आ, सर ये वाला देखो जरा, ये ऐसा ही होगा ना, CO तीन अमोनिया अंदर, तो मजबूरी है तीनों Cl को अंदर ही होना पड़ेगा क्योंकि कोऑर्डिनेशन नंबर कितना है सिक्स। ठीक सर, आंसर आ गया बी। कोई कहे जी सर कैसे आ गया? सर डी को एक्सप्लेन करो। बिल्कुल, कोबाल्ट पांच अमोनिया, पांच अमोनिया तो एक Cl अंदर, कितने Cl बाहर? दो Cl बाहर, तो ये AgNO3 डालने पर टू मोल AgCl के प्रेसिपिटेट करेगा। आंसर कौन सा आ गया? बी, जो कोई भी Cl के मोल को प्रेसिपिटेट नहीं करेगा क्योंकि वहां कोई Cl बाहर है ही नहीं, तो AgNO3 के साथ प्रेसिपिटेट कहां बनाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अगले टॉपिक का नाम है that is effective atomic number. थोड़ा सा एनसीईआरटी से हटके है, बट प्रेजेंटली अभी रिसेंटली ही इसके ऊपर क्वेश्चन आया है, तो ऑब्वियसली करना चाहिए। ऐसी चीजें जो है वो बार बार रिपीट हो सकती हैं। सर इफेक्टिव एटॉमिक नंबर होता क्या है? बहुत आसान तरीका है। सबसे पहले आप इलेक्ट्रॉन्स निकाल लो सेंट्रल मेटल एटम में या आयन में। सर कैसे निकाल लें, कैसे निकाल लें? सेंट्रल एटम जो भी होगा उसका एटॉमिक नंबर पता है? यस सर, मान लेते हैं 26 है, ठीक, तो 26 जितने प्रोटॉन होते हैं उतने इलेक्ट्रॉन होते हैं, ठीक। बट अगर उसने दो इलेक्ट्रॉन लूज किए हुए, 26 थे और उसके ऊपर 2 पॉजिटिव हुआ, जैसे Fe है, Fe में तो 26 लिख दूंगा, बट अगर Fe 2 पॉजिटिव हुआ तो इसका मतलब उसने दो इलेक्ट्रॉन लूज किए हुए हैं, तो मैं लिख दूंगा 24। मान लो किसी का एटॉमिक नंबर 28 है, जैसे निकल है, और निकल के ऊपर लिखा हुआ है 4 पॉजिटिव, इसका मतलब उसने 4 इलेक्ट्रॉन लूज किए हुए हैं, 28 होने चाहिए थे, 4 लूज किए हुए हैं तो 24 लिख दूंगा। मान लेते हैं, अ, क्रोमियम है, 3 पॉजिटिव लिखा हुआ है, क्रोमियम का एटॉमिक नंबर होता है 24, 3 इलेक्ट्रॉन लूज किए हुए हैं, क्रोमियम 3 पॉजिटिव है तो 21 लिख दूंगा। तो मेरे ख्याल से ये तो समझ आ गया कि ये कैसे करना है, ठीक। Plus sorry plus twice into number of coordinate bonds, जितनी भी कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनेंगी उसका डबल कर दो, ठीक, आपको इफेक्टिव एटॉमिक नंबर पता चल जाएगा। डबल पता क्यों कर रहा हूं? एक कोऑर्डिनेट बॉन्ड पता है ना, दो इलेक्ट्रॉन देती है मेटल को, कोऑर्डिनेट बॉन्ड कौन बनाता है? लाइगेंड और मेटल। लाइगेंड इलेक्ट्रॉन देता है, सेंट्रल मेटल एटम इलेक्ट्रॉन लेता है, ठीक है। तो जितनी कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनी हुई है उसका डबल कर दो, इफेक्टिव एटॉमिक नंबर कैलकुलेट हो जाएगा। सर एक आध एग्जांपल बताइए तब ज्यादा समझ आएगा। बिल्कुल, चलो भाई कैलकुलेट करते हैं। Effective atomic number of NiCO4, effective atomic number nickel का फाइंड आउट करना है, किसमें? इन NiCO4। सबसे पहले निकल का एटॉमिक नंबर जो क्वेश्चन में आपको गिवन होगा 28 होता है। सर ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल के देख लो, जीरो आएगी। कैसे आएगी? एक्स कार्बोनिल जीरो होता है, X plus zero is equal to zero, तो एक्स जीरो आया तो 28 ही लिख दिया। मान लो 2 पॉजिटिव आती तो 28 में से 2 माइनस कर देता, 26 लिखता। मान लो 3 पॉजिटिव आती 28 में से 3 माइनस कर देता, 25 लिखता। 4 पॉजिटिव आती 28 में से 4 माइनस कर देता, 24 लिखता, ठीक। Plus twice into number of coordinate bonds. क्या सीओ एक लाइगेंड है? यस। क्या ये मोनोडेंटेड लाइगेंड है? यस। एक बॉन्ड बनाता है, कितने कितने सीओ है? 4, तो कितनी बॉन्ड्स बनाएंगे? 4। लो भाई 28 प्लस 8 कितना आ गया? 36। कितना? 36। लो भाई आ गया इफेक्टिव एटॉमिक नंबर, निकाल लिया हमने इसका। सर एक और एग्जांपल नेक्स्ट पेज पे करता हूं, थोड़ा स्पेस नहीं है, इसी को करूंगा बट नेक्स्ट पेज पे।
क्रोमियम का एटॉमिक नंबर 24 होता है, ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस थ्री आएगी, तो इफेक्टिव एटॉमिक नंबर कैसे निकालूंगा? पहले 24 प्लस थ्री है ना, तीन इलेक्ट्रॉन लूज किए हुए, आ गया 21 plus twice into number of coordinate bonds. Ammonia monodentate ligand होता है, एक बॉन्ड बनाएगा, एक कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाएगा। 6 अमोनिया है तो 6 कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाएंगे। 21 प्लस 12 कितना आ गया? 33 आ गया effective atomic number of chromium in C R N H three six C L three. एक और देखिए, अब applications of effective atomic number, यहीं से पेपर में क्वेश्चन आया था, ठीक है, ध्यान से सुनना समझना शुरू। नहीं, एक लाइन बता दें, एक लाइन बता दें फिर ज्यादा समझ आएगा। If effective atomic number of central metal, जो भी है वो एटम है या आयन है, अगर effective atomic number central metal atom या आयन का अगर वो आया नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन के इक्वल, किसके इक्वल? नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन के इक्वल आया, ठीक है। नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन पता है ना, या तो 2 या 18 या 36, हीलियम 10 भी लिखनी थी, sorry, helium, neon, argon, krypton, xenon, radon और 118 वाला वो तो रेडियो एक्टिव है, बात नहीं करनी। अगर किसी भी एलिमेंट का effective atomic number noble gas configuration के इक्वल आया, देन इट इज स्टेबल, तब वो स्टेबल होगा। जैसे ये देखो मेरे बच्चे, क्या यहां पर निकल का इफेक्टिव एटॉमिक नंबर NiCO4 में 36 आया है? यस। क्या वो नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन है? यस। तो इसका मतलब NiCO4 is quite stable. ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। अब यही क्वेश्चन था applications of effective atomic number में। पहली बात तो इफेक्टिव एटॉमिक नंबर ये बताता है कि कोई भी कंपाउंड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह काम करेगा या रिड्यूसिंग एजेंट की तरह काम करेगा। सर कैसे? पहले तो मैं इसका EAN फाइंड आउट कर रहा हूं, effective atomic number of vanadium. Vanadium का एटॉमिक नंबर होता है 23, ऑक्सीडेशन स्टेट 0 है, तो ना इलेक्ट्रॉन लूज किया ना गेन किया, 23 लिख लिया, ठीक। प्लस Twice into number of coordinate bonds. CO monodentate होता है, एक कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाता है, 6 है सीओ तो 6 कोऑर्डिनेट बॉन्ड्स बनाएंगे। क्या 35 आया? यस सर। ये होना क्या चाहता है? अगर 36 होता तो ये स्टेबल होता, तो ये होना क्या चाहता है? स्टेबल होना चाहता है। 35 से 36 जाएगा, कैसे जाएगा सर? एक इलेक्ट्रॉन गेन करेगा। क्या बेटा अगर ये खुद इलेक्ट्रॉन गेन करेगा, अगर ये खुद इलेक्ट्रॉन गेन करेगा तो ये क्या हो जाएगा? ये क्या हो जाएगा? रिड्यूस हो जाएगा। बेटा जो खुद चीज रिड्यूस होती है वो दूसरों को क्या करती है? ऑक्सीडाइज करती है। तो ये कैसे काम करेगा सर? ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह काम करेगा। 35 था, एक इलेक्ट्रॉन गेन कर लेगा तो कितना हो जाएगा? 36 हो जाएगा, ठीक, स्टेबल हो जाएगा, ठीक। तो इसी कारण ये खुद तो क्या हो गया? स्टेबल, ठीक। कैसे? गेन करके खुद रिड्यूस हो रहा है, दूसरे को क्या करेगा? ऑक्सीडाइज। तो ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह काम करेगा, ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह काम करेगा। So V C O six acts as an oxidizing agent. Sir आपने एक एग्जांपल रब कर दिया, हाँ, उसी को दोबारा नेक्स्ट पेज पे लिख देते हैं बेटा। ये लो, ये लिखा हुआ था एम एन सी ओ सिक्स। पहले effective atomic number find out करूंगा एम एन का, इन M N C O six. M N का होता है बेटा एटॉमिक नंबर 25 होता है ना, इसने इलेक्ट्रॉन लूज किया ना गेन किया, जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट है। Okay sir, 2 into number of coordinate bond 6 है, 37 आया। अरे भाई 37 वाला भी अनस्टेबल होगा, 36 वाला स्टेबल होगा, नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन। तो इसका मतलब ये एक इलेक्ट्रॉन लूज करेगा, कर दिया इसने लूज। जैसे ही बेटा ये एक इलेक्ट्रॉन लूज करेगा खुद क्या हो जाएगा? ऑक्सीडाइज। और अगर ये खुद ऑक्सीडाइज हो जाएगा तो दूसरों को क्या करेगा? रिड्यूस। दूसरों को क्या करेगा? रिड्यूस। तो ये कैसे काम करेगा? रिड्यूसिंग एजेंट की तरह। कैसे काम करेगा? रिड्यूसिंग एजेंट की तरह। It will oxidize itself and acts as reducing agent. तो इफेक्टिव एटॉमिक नंबर से एक तो आपको यह पता चलता है कि कौन ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह काम करेगा और कौन रिड्यूसिंग एजेंट की तरह काम करेगा। सर क्या इसकी कोई और भी एप्लीकेशन है? बिल्कुल है।
Whether the compound exist as mononuclear और पॉलीन्यूक्लियर। पहले मोनो पॉली का मतलब समझ लेते हैं। मोनो का मतलब है सेंट्रल एटम एक ही होगा, सीओ एक ही होगा। पॉली डाई न्यूक्लियर का मतलब बोलते हैं, इसका डबल कर दो, डबल मतलब CO2 CO8 है ना, ये भी डबल, ये भी डबल। ट्राई न्यूक्लियर तीन, तीन गुना कर दो, CO2 CO12। बेटा ये कोबाल्ट है, ये कार्बोनिल है। मोनोन्यूक्लियर का मतलब समझ आ गया, NiCO4, dinuclear Ni2 CO8, trinuclear Ni3 CO12, इस तरह से हो सकते हैं। चलिए बात करते हैं। तो ये डिसाइड करता है कि कंपाउंड जो है वो मोनोन्यूक्लियर है या पॉलीन्यूक्लियर है। ठीक है सर, कैसे? देखो जरा, CO CO4, पहले इसका effective atomic number find out करो। कोबाल्ट का एटॉमिक नंबर 27 होता है, ऑक्सीडेशन स्टेट 0 है यहां पे, plus 2 into number of coordinate bonds, एक CO एक कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाता है, 4 CO 4 coordinate bond बनाएंगे, कितना आया 35। हम्म, ये स्टेबल नहीं है। अगर ये स्टेबल नहीं है तो इसका मतलब ये CO CO4 में तो एग्जिस्ट नहीं कर सकता। ठीक है सर, इसे क्या करना पड़ेगा फिर? इसको पता है क्या करना पड़ेगा? एक CO CO4, मैं फिर रिपीट कर देता हूं, ये कोबाल्ट है, ये कार्बोनिल है, और दूसरा कोबाल्ट CO CO4, इसका भी 35, इसका भी 35, ये दोनों आपस में एक बॉन्ड बना लेंगे। दोनों आपस में क्या बना लेंगे? बॉन्ड बना लेंगे। इसको बोलते हैं मेटल मेटल बॉन्ड, और इसकी टाइप होती है डेल्टा बॉन्ड की, टाइप होती है डेल्टा बॉन्ड की। एक इलेक्ट्रॉन इसने दिया, एक इलेक्ट्रॉन इसने दिया, क्या आपको पता है? फिर ये भी 36 हो गया, ये भी थर्टी, देखो ना दो इलेक्ट्रॉन हो गए ना, दोनों आपस में शेयर कर लिए, तो इसका भी 35 से क्या हो गया 36, क्योंकि एक इसको मिल गया शेयर करने के लिए, इसका भी 35 से क्या हो गया 36। ठीक है, इसका मतलब, इसका मतलब CO CO4 exist as CO2 CO8, क्योंकि अब इसका इफेक्टिव एटॉमिक नंबर हर एक कोबाल्ट का कितना हो जाएगा 36। अभी तक तो 35 था, दोनों ने आपस में मेटल मेटल बॉन्ड बना ली, एक इलेक्ट्रॉन उसने दे दिया शेयर करने के लिए, एक इलेक्ट्रॉन इसने दे दिया शेयर करने के लिए, इसका भी 35 से 36 हो गया, इसका भी 35 से 36 हो गया। ठीक है, तो पता चल गया कि ये डाई न्यूक्लियर कितना एग्जिस्ट करेगा। सर एक एग्जांपल आपने रब कर दिया, हाँ बेटा वो नेक्स्ट पेज पे लिख लेते हैं, NiCO4।
NiCO4। ध्यान से सुनिए समझिए, effective atomic number of Ni, sir ये अभी अभी आपने फाइंड आउट किया था जस्ट 10 मिनट पहले, तो सीधा लिख दूंगी 36 आएगा, आ गया भाई 36। इसका मतलब ये स्टेबल है, स्टेबल है तो इसका मतलब एक निकल को किसी और निकल के साथ मेटल मेटल बॉन्ड बनाने की जरूरत नहीं है। तो ये कैसे एग्जिस्ट करेगा सर? ये एग्जिस्ट करेगा मोनोन्यूक्लियर। सर पिछले वाला कैसे एग्जिस्ट किया था? ये पिछले वाला कैसे एग्जिस्ट किया था? ये एग्जिस्ट किया था डाई न्यूक्लियर, है ना, डाई है ना, दो मेटल है ना। इसी के ऊपर क्वेश्चन आया है, आ, ये रहा NEET 2018 में क्वेश्चन क्या है कि आयरन कार्बोनिल बताओ, क्या ये मोनोन्यूक्लियर होता है, डाई न्यूक्लियर होता है, ट्राई न्यूक्लियर होता है, क्या टेट्रा न्यूक्लियर होता है? क्या हम effective atomic number find out कर ले F E C O five का? यस सर। Fe का एटॉमिक नंबर सर 26 क्वेश्चन में गिवन होगा, टेंशन वाली कोई बात नहीं है। ऑक्सीडेशन नंबर यहां पर Fe का क्या आएगा? जीरो आएगा, लिखने की जरूरत नहीं है। Twice into number of coordinate bonds, कितनी है नंबर ऑफ कोऑर्डिनेट बॉन्ड्स? 5। कितना आ गया ये? 36। कितना आ गया ये? 36। क्या ये स्टेबल है? यस सर, ये स्टेबल है। अगर ये स्टेबल है तो हम लोग क्या बोलेंगे जी इसे कि ये कैसे एग्जिस्ट कर रहा है? Mono, di, tri, tetra. Sir इसको किसी के साथ मेटल मेटल बॉन्ड बनाने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है, तो कैसे एग्जिस्ट करेगा ये? मोनो न्यूक्लियर, ठीक है, तो आंसर आ गया जी हमारा मोनो न्यूक्लियर। एक और देखिए, whether metal metal bond exist और नॉट. सर यही तो आपने इनडायरेक्टली पढ़ाया अभी, अभी इनडायरेक्टली यही तो पढ़ाया है, ठीक है, क्या नहीं पढ़ाया? यही तो पढ़ाया है, ठीक है। CO2 CO8, ठीक है, क्या निकालें यहां पर? Effective atomic number of 2 CO, दोनों CO का इकट्ठा निकाल रहा हूं, इन CO2 CO8। पहले दो का निकाल लेता हूं, फिर एक का निकालना होगा, 2 से डिवाइड कर दूंगा। चलो जल्दी जल्दी, एक CO का एटॉमिक नंबर 27, तो दो CO का 54, ऑक्सीडेशन नंबर 0 है तो कुछ भी नहीं लिखना है। एक CO ने, ये वाले CO ने एक कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनानी है तो 8 ने कितनी बनानी है? 8। क्या ये 70 आ गया? अरे हाँ यार, ये तो 70 आ गया। एक का बताओ, ये तो दो CO का आया, एक CO का कितना हो जाएगा सर? 70 से 2 से डिवाइड कर दो, दैट इज 35 आ गया, आ गया सर 35। सर हमें कितना चाहिए? 36 चाहिए। इसका मतलब मेटल और मेटल ने आपस में बॉन्ड बनाई होगी, ठीक है। Therefore to get 36 EAN, CO and CO के बीच में मेटल मेटल बॉन्ड बनी ही होगी।
ये वाला एग्जांपल नेक्स्ट पेज पे कर रहा हूं। F E three C O twelve, पहले ई ए एन निकाल रहा हूं, तीनों एफ ई का इकट्ठा, फिर थ्री से डिवाइड कर दूंगा, अपने आप एक का आ जाएगा। क्या आपको पता है एक एफ ई का एटॉमिक नंबर 26 होता है? यस सर। तो थ्री का कितना हो जाएगा? 26 इंटू थ्री। ऑक्सीडेशन स्टेट जीरो है, ना कुछ प्लस होगा ना माइनस होगा। एक सीओ एक बॉन्ड बनाता है, ट्वेल्व सीओ ट्वेल्व कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाएंगे। कितना आ गया बेटा ये? 78, 24, 92। यस सर। तो एक का बताओ, सही किया ना सब कुछ? नहीं सर, आपने एडिशन गलत किया है। 102, ठीक है ना, 78 और 24, ठीक है। तो एक का निकालो, एक F E sir 102 divided by 3 that is 34, still it is short of 2 bonds, है ना, दो अभी भी शॉर्ट है, 36 में लाना था। तो इसका मतलब क्या करना पड़ेगा, हर एक एफ ई को, ये भी एफ ई सी ओ फोर है, ये भी एफ ई सी ओ फोर है और ये भी एफ ई सी ओ फोर, इन्होंने आपस में क्या बना रखी होगी, ये मेटल मेटल बॉन्ड, हर एक ने दो दो बना रखी होंगी, 35 हो जाएगा, 36 हो गया, इसका भी 35, 36, इसका भी 35, 36, लो भी खत्म, दैट्स इट, डन, ठीक है। That is how you calculate effective atomic number of Fe, ठीक। नेक्स्ट क्लास में बेटा जब हम मिलेंगे तो हम इसके और कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पढ़ेंगे। एक पढ़ेंगे हम लोग वीबीटी, एक पढ़ेंगे सीएफटी, और फिर जो छोटे-छोटी और चीजें हैं, ठीक है, स्टेबिलिटी वगैरह कैसे फाइंड आउट करते हैं, ठीक है, and isomerism, that is also very important topic. So make sure करिएगा कि जितना आपको पढ़ाया गया आप उसके नोट्स जरूर बनाएं, आप इसको रिवाइज जरूर करें, इसकी Practice Sheet को जरूर सॉल्व करें, ठीक है। और मिलते हैं जी आप सबसे नेक्स्ट क्लास में, ठीक है। So thanks for giving us your time, thank you बच्चों।